व्हाट्सअप एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? बहुत बहुत स्वागत है आप सभी लोगों का इस सेशन के अंदर। फटाफट फटाफट मुझे सभी लोग ऑडियो वीडियो चेक देंगे ताकि इस अमेजिंग से सेशन की हम लोग शुरुआत कर सकते हैं और बढ़िया तरीके से हम लोग सारे सारे चीज़ों को देख सकते हैं। चैनल पे यहाँ पे वीडियो छोड़ के बाकी सब चीज़ें दिख जाएंगी। आ जाओ, चलो अब मैं अगर बात करूँ आपके साथ, बहुत बहुत स्वागत है सभी लोगों का इस सेशन के अंदर। फटाफट फटाफट इसे शेयर कर दीजिएगा अपने सारे सारे दोस्तों के साथ, सारे सारे लोगों के साथ इसे शेयर कर दीजिएगा और मुझे बता दीजिए। मैं वही सोचूं यार मेरी आवाज़ क्यों अजीब सी आ रही है करके, मेरे को ही ढंग से क्यों नहीं सुनाई आ रही है। अब समझ में आया कि क्यों। चलिए आइए, चलो अब मैं अगर बात करूं आप लोगों के साथ, आ जाइए फटाफट फटाफट। यहाँ पे अभी तो मार्च ही चल रहा है, तो यहाँ पे बेटा सब में क्यों यहाँ पे ये कर रहा है, सब में क्यों अप्रैल फूल बना रहा है बाकियों को पता नहीं। खैर चलिए आइए, यहाँ पे हम लोग बात करेंगे कौन से चीज के रिगार्डिंग। दोस्तों आप सभी लोगों को बता रहा हूँ चैप्टर नंबर 2 को हम लोग रिवाइज करने वाले हैं। चैप्टर नंबर 2 को हम लोग यहाँ पे पढ़ने वाले हैं, बढ़िया तरीके से सारी सारी चीजों को हम लोग देखने वाले हैं। अगर हम लोग मैं बात करूँ आपके साथ तो आप सभी लोगों के पास मॉड्यूल होना चाहिए। फटाफट फटाफट आप मॉड्यूल से हम एक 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 चीज को सीक्वेंस वाइज एकदम बढ़िया तरीके से देखते हुए चलने वाले हैं। सबसे पहली चीज अगर मैं बात करूं आपके साथ तो इन्होंने प्रमोटर की डेफिनेशंस को यहां पे एक्सप्लेन किया है। अब यहां पे क्या कह रहा है, प्रमोटर एज पर सेक्शन 269 करके आपको सेक्शन याद रह जाएंगे फॉर ऑब्वियस रीजंस, मतलब आसान है प्रमोटर के ऐसे चीजों को डेफिनेशन याद हो जाती है जल्दी से, ऐसा मैं कह रहा हूं। अब मैं अगर बात करूं आपके साथ, सबसे पहली चीज क्या बोला जा रहा है, प्रमोटर मतलब ऐसा व्यक्ति जिसका नाम प्रोस्पेक्टस के अंदर दिया हो। दूसरी वाली चीज जो कंट्रोल करता हो अफेयर्स ऑफ the company को डायरेक्टली या indirectly as a share holder, director या अदरवाइज। और तीसरी वाली चीज क्या बोली जा रही है, जिसके एडवाइस डायरेक्शन से board of directors is accustomed to act। मतलब क्या, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स जिसकी सुन के लेते हैं, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स, समझिए बात को, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स जिनकी सुन के ले लेते हैं उस व्यक्तियों को या ऐसे लोगों को हम लोग क्या कहते हैं कि ये व्यक्ति यहां पे प्रमोटर बन जाते हैं। मुझे बताइए, अगर कोई प्रोफेशनल, समझिए बात को, कोई प्रोफेशनल कैपेसिटी में अगर सामने वाले व्यक्ति को, सुनना बात को फिर से, अगर कोई प्रोफेशनल कैपेसिटी में सामने वाले व्यक्ति को सर्विस रेंडर करता है तो क्या हम लोग उसे प्रमोटर कहने वाले हैं क्या? नहीं सर, ऐसे व्यक्तियों को प्रमोटर नहीं कहा जाएगा। इस बात का आप सभी लोगों को एकदम बढ़िया तरीके से ध्यान रखना होगा। अब देखिए फॉर्मेशन ऑफ कंपनी से रिलेटेड हम लोग यहाँ पे बात करेंगे। कंपनी जो होती है बेटा वो कितनी प्रकार की होती है? दो प्रकार की होती है, एक होती है पब्लिक कंपनी, दूसरी होती है प्राइवेट कंपनी। अब मैं अगर पब्लिक यहां पे अगर मैं बात करूं आप लोगों के साथ पब्लिक कंपनी की, तो ऐसे केस के अंदर वो होती है limited by share, limited by guarantee और अनलिमिटेड। लिमिटेड बाय गारंटी में with capital, without capital, with capital, without capital. अगर मैं प्राइवेट कंपनी की बात करूं तो ये होता है limited by shares, limited by guarantee और अनलिमिटेड। अब लिमिटेड बाय गारंटी में with capital, without capital, with capital, without capital, ऐसी सारी सारी चीजें इसके अंदर आ जाती है। अब हम लोग एकदम बढ़िया तरीके से सारे सारे चीजों को देखने वाले आ जाइए। सबसे पहला जो सेक्शन हम लोगों को देखना है वो है बेटा सेक्शन नंबर 3। सेक्शन नंबर 3 क्या कहता है, अगर कोई कंपनी पब्लिक कंपनी है, समझना बात को, अगर कोई कंपनी पब्लिक कंपनी है तो कम से कम उसके अंदर 7 या 7 से ज्यादा लोग उसके मेंबर्स होना चाहिए।
अगर कोई प्राइवेट कंपनी है तो 2 या 2 से ज्यादा लोग उसके मेंबर होना चाहिए, और वही अगर वन पर्सन कंपनी है बेटा तो एक व्यक्ति उसका मेंबर होना चाहिए। ऐसी वाली बात यहाँ पे बोली जा रही है, ऐसे सब्सक्राइबर से रिलेटेड यहाँ पे चर्चा की जा रही है। इसके अलावा अगर मैं बात करूं आपके साथ वन पर्सन कंपनी है तो हमने एक नॉमिनी भी रखना है, हमें इंडिकेट करना है एक नाम, ऐसे व्यक्ति का नाम जिनसे हमने प्रायर कंसेंट लेके रखा है कि अगर कल चल के हमारे मेंबर की मृत्यु हो जाती है तो आप क्या बनने वाले हो, आप बनने वाले हो हमारे, बताइए कौन, आप बनने वाले हो हमारे नॉमिनी से रिलेटेड यहाँ पे चीजें बनने वाले हो। और इसका नाम क्या सर हमें नॉमिनी क्लॉज में डाल के रखना होगा क्या? हाँ सर बिल्कुल बिल्कुल, हमें नॉमिनी क्लॉज के अंदर इसको डाल के रखना होगा। लेकिन मुझे एक बात बताइए, क्या वो व्यक्ति कभी भी विड्रॉ कर सकता है क्या अपने कंसेंट को? यस सर, वो व्यक्ति बिल्कुल बिल्कुल विड्रॉ कर सकता है कंसेंट को, जब वो चाहे वो अपने कंसेंट को विड्रॉ कर सकता है। और ऐसे केस के अंदर वन पर्सन कंपनी भी नॉमिनी का नाम कभी भी चेंज कर सकता है और इसे अल्टरेशन ऑफ एमओए के अंतर्गत ये वाली चीज नहीं आने वाली है, ऐसी वाली बात यहां पे बोली जा रही है। क्या आप इस बात को समझे क्या? Yes sir. देखो फिर से रिपीट करूंगा, सेक्शन नंबर 3 क्या कह रहा है कि अगर आप कोई भी कंपनी बना रहे हो ना, तो पब्लिक कंपनी अगर आप बना रहे हो तो 7 या 7 से ज्यादा लोग एज अ मेंबर्स होने चाहिए। अगर मैं बात करूं आपके साथ प्राइवेट कंपनी आप बना रहे हो तो 2 या 2 से ज्यादा व्यक्ति आपके मेंबर्स होना चाहिए। ओपीसी बना रहे हो तो एक व्यक्ति होना चाहिए। ये लोग सब्सक्राइबर्स बोले जाएंगे, मेंबर तो बाद में बनते हैं जब कंपनी फॉर्म हो जाती है, उससे पहले ये सब्सक्राइबर्स बोले जाते हैं। उसके अलावा अगर मैं बात करूं वन पर्सन कंपनी है बेटा, तो इन्होंने प्रायर रिटर्न कंसेंट देना चाहिए प्रिस्क्राइब फॉर्म के अंदर कि अगर कल चल के सब्सक्राइबर की डेथ, जो मेंबर है उसकी डेथ हो जाती है या incapacity to enter into a contract, या वो मेंबर अगर नहीं रह पाते हैं तो ऐसे केस के अंदर मैं उनके जगह आ जाऊंगा, ऐसी वाली बात यहां पे आ जाती है। सर मुझे एक बात बताइए, क्या ये कभी भी विड्रॉ कर सकता है क्या अपने कंसेंट को? बिल्कुल बिल्कुल विड्रॉ कर सकता है सर। वन पर्सन कंपनी भी कभी भी नाम ऑफ नॉमिनी को चेंज कर सकती है, जो भी रूल्स प्रिस्क्राइब्ड है उस रूल्स को मानते हुए वो बिल्कुल बिल्कुल नॉमिनी को भी क्या चेंज कर सकती है क्या? यस सर बिल्कुल कर सकती है। मुझे एक बात बताइए, क्या ऐसे चेंज को हम लोग नेम ऑफ पर्सन, ऐसे चेंज को क्या अल्ट्रेशन ऑफ मेमोरेंडम कहा जाता है क्या? नहीं सर, ऐसे चेंज को हम लोग नहीं कहते हैं अल्ट्रेशन ऑफ मेमोरेंडम। यहाँ पे सेक्शन नंबर 3A के बारे में अब हम लोग चर्चा करेंगे। सेक्शन नंबर 3A क्या कहता है समझना। जो सेक्शन नंबर 3 में हमने लिमिट दे के रखी है ना 7 मेंबर और 2 मेंबर की, अगर उससे नीचे मेंबर्स हो जाते हैं और आप अपने धंधे को फिर भी कंपनी कैरी ऑन कर रही है, समझना जैसे एक पब्लिक कंपनी है, पब्लिक कंपनी में मिनिमम कितने मेंबर्स चाहिए? 7 मेंबर्स चाहिए। मान लो हमारे कंपनी में 5 मेंबर्स रहते हैं, प्राइवेट कंपनी में कितने लोग चाहिए? 2 लोग चाहिए। मान लीजिए हमारे कंपनी में एक ही मेंबर रह गया है, फिर भी हम लोग हमारे धंधे को कैरी ऑन कर रहे हैं और ऐसे बिजनेस को हम लोग कैरी ऑन कर रहे हैं 6 महीने से ज्यादा, ऐसे बिजनेस को हम लोग कैरी ऑन कर रहे हैं। सभी लोग बताइए कितना? 6 महीने से ज्यादा। तो मैं यहां पे क्या कहूंगा, मुझे एक बात बताइए, मैं यहां पे यह कहूंगा कि अगर कम मेंबर्स होने के बावजूद आप 6 महीने से ज्यादा धंधे को कैरी ऑन कर रहे हो तो जो भी व्यक्ति मेंबर था ना बेटा ड्यूरिंग that time है ना, ड्यूरिंग that time मतलब क्या, कि वो जो 6 मंथ्स का गैप था उसके अंदर जो भी व्यक्ति मेंबर था और वो अवेयर था कि आप बिजनेस को कैरी ऑन कर रहे हो इतने कम लोगों के साथ, तो ऐसे केस के अंदर वो they shall be severally liable, मतलब उनकी इंडिविजुअल लायबिलिटी आ जाती है of the whole debts of the company contracted during that is after 6 months and may be severally sued for it करके। मतलब देखो क्या बोला जा रहा है यहाँ पे, सुनो सुनो एकदम अच्छी तरीके से, ठीक है। यहाँ पे क्या हो गया बेटा, यहाँ पे घटना हो गई, मतलब क्या 7 या 2 मेंबर से कम लोग हो गए और मेंबर्स यहाँ पे बिजनेस को कैरी ऑन कर रहे हैं, यहाँ पे 6 मंथ्स का यहाँ पे आ जाता है और बिजनेस कैरी ऑन किया जा रहा है, तो ऐसे केस के अंदर 6 मंथ्स हो चुके हैं, समझ, carries on business for more than 6 months, अब 6 मंथ्स बीते रहे भैया, तो ऐसे केस के अंदर क्या होता है, जो भी व्यक्ति अवेयर था इस चीज के बारे में, है ना, जो भी व्यक्ति यहाँ पे अवेयर था इस चीज के बारे में, तो कंपनी जितने भी डेट्स को कॉन्ट्रैक्ट करती है ना इस पीरियड में 6 मंथ्स के बाद जितने भी डेट्स को कॉन्ट्रैक्ट करती है वो सारे मेंबर्स की लाइबिलिटी आ जाती है इस डेट्स के टुवर्ड्स, सेवरल लाइबिलिटी। मतलब समझना बात को, उनके अपने बर्तन भांडे और गहने वहने बेच के यहाँ पे लाइबिलिटी को पे करना होगा, ऐसी वाली चीजें यहाँ पे बोली जा रही है। क्या आप इस बात को समझे क्या? सभी लोग बोलिए मुझे जल्दी से, क्या आप इस बात को बढ़िया तरीके से समझ रहे हैं क्या? Yes sir. अब मैं अगर बात करूं तो सेक्शन नंबर 7 को हम लोग यहाँ पे पढ़ने वाले हैं। सेक्शन नंबर 7 किस चीज से रिलेटेड बात करता है? Section number 7 incorporation of company से रिलेटेड चर्चा करता है, जो बात करता है कि अगर कंपनी इनकॉर्पोरेट होती है तो उसने कौन से कौन से स्टेप्स को फॉलो करना चाहिए, उनसे उसने कौन सी कौन सी चीजों को मानना चाहिए, उस चीज के रिगार्डिंग यहाँ पे बात की जा रही है। देखो सबसे पहला क्या कहा जा रहा है sir, section 7 of companies act है ना, ये प्रोवाइड करता है किसको, प्रोसीजर के बारे में बताता है, या आपको चीजें बताता है कि आप कैसे कंपनी को इनकॉर्पोरेट करते हो, आप कैसे प्रोसीजर्स, समझिए बात को, आप प्रोसीजर्स के बारे में बताता है, steps for incorporation of company से रिलेटेड यहाँ पे पूरी चीजें बताने जा रहा हूं मैं आपके साथ। सबसे पहली चीज, आपको सबसे पहली चीज में बोला गया है पहले आपने डॉक्यूमेंट्स को सबमिट करना है। क्या करना है बोलो जल्दी से, आपने डॉक्यूमेंट्स और इंफॉर्मेशन को सबमिट करना है बेटा। अच्छा सर, डॉक्यूमेंट्स और इंफॉर्मेशन को सबमिट करना है, कौन से कौन से डॉक्यूमेंट्स और इंफॉर्मेशन को सबमिट करना है जरा बताओ तो। सर हमको यहाँ पे सबसे पहला बोला जा रहा है कि जो MOA और AOA है ना, वो दोनों डॉक्यूमेंट्स को, MOA को और AOA को हमें सबमिट करना है। किसको? कंपनी को सबमिट करना है, ऐसी वाली बात यहाँ पे बोली जा रही है, जिसको सारे के सारे सब्सक्राइबर्स, जितने भी सब्सक्राइबर्स है हमारे कंपनी के, ये सब्सक्राइबर्स को क्या करना होगा, उसको साइन करना होगा। सभी लोग बोलेंगे क्या करना होगा, साइन करना होगा करके ऐसी वाली बात है। सबसे पहली चीज क्या बोली बोलिए, filing up of the documents and information to registrar, मतलब रजिस्ट्रेशन ऑफ कंपनी के लिए जिस भी जुरिस्डिक्शन में registered office of the company situated है वहां के आरओसी को हमें सप्लाई करना होगा, या सप्लाई नहीं, वहां के आरओसी को हमें देना होगा डॉक्यूमेंट्स या इंफॉर्मेशन। तो सर सबसे पहला कौन सा डॉक्यूमेंट, MOA और AOA of the company को देना होगा, जिसको साइन करेंगे सब्सक्राइबर्स ऑफ मेमोरेंडम। दूसरा क्या बोला जा रहा है, आपको डिक्लेरेशन देना होगा। डिक्लेरेशन दो लोगों से दिया जाता है, एक तो सबसे पहला होता है बेटा प्रोफेशनल लोगों से, और दूसरा दिया जाता है, यहां पे समझना, एक प्रोफेशनल लोगों से और दूसरा जो कंपनी के लोग हैं, मतलब डायरेक्टर, मैनेजर या सेक्रेटरी ऑफ कंपनी है, वो दो लोगों से। सर डिक्लेरेशन प्रोफेशनल में किससे किससे, देखो एडवोकेट से हो सकता है, सीए से हो सकता है, सीएमए से हो सकता है और सीएस से।
मतलब तीनों चारों प्रोफेशनल लोग जो कॉमर्स के फील्ड में आते हैं, CA CS CMA और उसके अलावा एडवोकेट, ऐसे चार लोगों से, चारों में से कोई भी लोग हो सकते हैं, उनसे डिक्लेरेशन यहां पे दिया जाता है। और इसके साथ साथ जो भी व्यक्ति जिन डायरेक्टर्स का नाम, समझना, जो व्यक्ति जिनके आर्टिकल्स में जैसे डायरेक्टर, मैनेजर, सेक्रेटरी है, that all requirement of this act and rules and made under, तो मतलब उनको ये डिक्लेरेशन देना है कि जितने भी कंप्लायंस है ना इस एक्ट के, जो भी रिक्वायरमेंट्स है इस एक्ट के और जो भी रूल्स के हिसाब से हमें ऑब्लिगेशंस आए ना, हमने सारे चीजों को कंप्लाई किया है। हमने क्या किया है, हमने सारे चीजों को कंप्लाई किया है। ऐसा पहला डिक्लेरेशन इनका होने वाला है। तो पहला क्या बोला, MOA AOA sign करके दो। दूसरा क्या बोल रहा है, डिक्लेरेशन लगने वाला है किससे, CA CS CMA से और एडवोकेट से करके। और उसके साथ साथ जिन भी लोगों का नाम डायरेक्टर के इसमें आ रहा है बेटा, डायरेक्टर, मैनेजर और सेक्रेटरी बन रहे हैं ना, तो ऐसे केस के अंदर उन लोगों का भी डिक्लेरेशन लगेगा कि वो सारी रिक्वायरमेंट, वो सारे रूल्स को हमने कंप्लाई किया है रजिस्ट्रेशन करते वक्त, और जितने भी इंसिडेंटल मैटर्स आ रहे हैं हमने सारी चीजों को कंप्लाई करते हुए चला है। अब तीसरे चीज की बात करूंगा मैं आप लोगों के साथ, वो कौन सा है, वो बात करता है डिक्लेरेशन। किससे डिक्लेरेशन लेना होगा सर, हमें डिक्लेरेशन लेना होगा सब्सक्राइबर्स ऑफ मेमोरेंडम से। सभी लोग बोलेंगे किससे, सब्सक्राइबर्स ऑफ मेमोरेंडम से सर हम लोगों को डिक्लेरेशन लेना होगा। ठीक है सर, बढ़िया बात है, डिक्लेरेशन लेंगे सब्सक्राइबर से। कौन सी चीज का डिक्लेरेशन लेंगे, है ना, हम उन चीज का डिक्लेरेशन लेंगे कि he is not convicted. Not convicted का मतलब होता है he is not proved guilty. कोई भी offence relating to the promotion, formation या मैनेजमेंट ऑफ the company से रिलेटेड अगर कोई भी ऑफेंस होता है ना, तो भैया मैं not guilty हूं, मतलब I am not guilty. मतलब not convicted का मतलब होता है मुझे कोर्ट के लॉ द्वारा बर्खास्त नहीं किया गया था इससे पहले, प्रमोशन, फॉर्मेशन और मैनेजमेंट ऑफ कंपनी से रिलेटेड मैंने किसी भी प्रकार का ऑफेंस नहीं किया है। दूसरा, I am not found guilty of fraud या मिसफियंस या कोई भी breach of duty under the companies act या previous company law during last 5 years. तो पिछले 5 सालों में फ्रॉड के लिए मुझे नहीं पकड़ा गया है किसी भी एक्ट के तहत, चाहे companies act हो दूसरा एक्ट हो, मैं फ्रॉड के लिए नहीं पकड़ा गया हूं। और तीसरी वाली बात क्या बोलेगी, ये जितने भी सारे डॉक्यूमेंट्स मैं आरओसी के पास दे रहा हूं ना, इसके अंदर complete true and fair information है जो मेरे हिसाब से सही है। मतलब जितने भी मेरे चीजों के या मेरे नॉलेज में जितनी भी बात है ना, मेरे हिसाब से मैंने पूरी पूरी इंफॉर्मेशन सामने वाले व्यक्ति को दे चुका हूं करके ऐसी वाली बात यहां पे बोली जा रही है। क्या आप इस बात को सभी लोग समझे? बोलिए मुझे यस सर। उसके बाद बोला जा रहा है the address for correspondence. क्या बोला जा रहा है बोलो, address for correspondence is registered office is situated या एस्टैब्लिश। तो आपको वो एड्रेस बताना है। मतलब एड्रेस फॉर करस्पॉन्डेंस का मतलब होता है जब तक आपका रजिस्टर्ड ऑफिस आ नहीं जाता तब तक हम लोग आपके साथ कहां पे कम्युनिकेट कर सकते हैं, वो वाला एड्रेस बताइएगा। फिर आपको यहाँ पे पर्टिकुलर्स देना होता है, ठीक है। ये पर्टिकुलर्स किसके मांग रहे हैं, ये पर्टिकुलर्स सब्सक्राइबर्स के मांग रहे हैं और दूसरा पर्टिकुलर्स डायरेक्टर्स के मांग रहे हैं। तो सर क्या क्या डिटेल्स मांग रहे हैं, देखो दोनों में सेम डिटेल, बस डायरेक्टर में एक एक्स्ट्रा चीज आने वाली है। सर कौन से डिटेल्स कॉमन है वो बता दो। सबसे पहली चीज तो बोला जा रहा है surname, family name, residential address, nationality, ये बता दीजिएगा। सेम चीजें नीचे भी आने वाली है, लेकिन यहाँ पे डिन नंबर अलग से मांगा जाता है, डायरेक्टर आइडेंटिफिकेशन नंबर यहाँ पे अलग से मांगा जाता है डायरेक्टर्स से रिलेटेड, ऐसी वाली बात यहाँ पे आती है। अब ये डिन नंबर क्या होता है, तो आप ये रेगुलर लेक्चर में हम लोगों ने अच्छे से देखा है कि डिन नंबर का मतलब बता ही देता हूँ कि जो भी डायरेक्टर बनते हैं पहली बार अगर आप डायरेक्ट, जैसे आधार नंबर नहीं होता है क्या एक व्यक्ति का, उसी प्रकार से डायरेक्टर आइडेंटिफिकेशन नंबर होता है। अब एक व्यक्ति जिन जिन कंपनी में डायरेक्टर बनता है वहां वहां पे उसको ये डिन नंबर अलॉट होता है। तो आप डिन नंबर जैसे ही सर्च करोगे तो ऐसे केस के अंदर वो सारे कंपनीज का नाम आ जाता है जिसके अंदर ये व्यक्ति एज अ डायरेक्टर एसोसिएट है करके। उसके बाद क्या बोला जा रहा है, particulars of interest of the person, जो फर्स्ट डायरेक्टर्स की तरह काम कर रहे हैं, और हम लोगों को बाकी जो अदर फर्म या बॉडी कॉर्पोरेट में जहां पे वो काम करते होंगे ना, उन लोगों का कंसेंट लगने वाला है क्या? बिल्कुल, जैसे मिस्टर ए को हम लोग डायरेक्टर बना रहे हैं, लेकिन मिस्टर ए मान लीजिए जैसे अगर मैं बात करूं आपके साथ तो मिस्टर ए जो है ना वो रिलायंस में भी काम करते हैं, तो हमको क्या रिलायंस से भी कंसेंट लेना होगा क्या? हाँ सर, रिलायंस से भी आप लोगों को यहाँ पे कंसेंट लेना होगा, ऐसी वाली बात है। तो जिस कंपनी में ये बाकी लोग काम कर रहे हैं उस कंपनी का हम लोग कंसेंट यहाँ पे लेने वाले हैं। उसके बाद ये पहली वाली चीज हो गई, मतलब पहले पूरे डॉक्यूमेंट्स हो गए यहाँ पे, ठीक है, पूरे पूरे पहले पॉइंट में पूरे डॉक्यूमेंट्स हो गए। कौन से कौन से रिपीट करो, एमओए एओए हुआ, दूसरा डिक्लेरेशन हुआ प्रोफेशनल का और हमारे डायरेक्टर्स का, तीसरा यहाँ पे डिक्लेरेशन हुआ किसका, सब्सक्राइबर्स का। तीन प्रकार की चीजें, not convicted, found guilty पिछले 5 सालों में नहीं है, डॉक्यूमेंट्स पूरे दिए हैं। उसके बाद बोला address for correspondence, particulars, particulars पहले पर्टिकुलर्स में surname, family name, residential address, दूसरे पर्टिकुलर्स में सेम चीज है, डीन नंबर एक्स्ट्रा। तीसरे वाले चीज में या आखिरी वाले चीज में बोला गया कि जिस भी अगर हमारे डायरेक्टर्स का मन कहीं और लगता है, किसी और कंपनी के अंदर मन लगता है बाहर, तो उस कंपनी का भी एसेंट ले लेना कि अब ये हमारा होने जा रहा, हमारा भी होने जा रहा है तो तुमको चलने वाला है क्या, तो आप ऐसा असेंट ले लीजिएगा। ऐसी वाली बात यहाँ पे बोली जा रही है। क्या मैं आगे बढ़ूं? यस सर, सेकंड पॉइंट के ऊपर अब मैं आपके साथ चलने वाला हूं। सेकंड पॉइंट में क्या बोला जा रहा है, issue of certificate and issue of certificate of incorporation and registration. Simple सी बात है, अगर रजिस्ट्रार खुश हुआ बेटा, डॉक्यूमेंट्स को पाके रजिस्ट्रार बहुत ज्यादा खुश हुआ, तो ऐसे केस के अंदर वो क्या देने वाला है, सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन, मतलब आपका बर्थ सर्टिफिकेट आपको सौंप देगा। तीसरी वाली चीज अलॉटमेंट ऑफ सिन नंबर। अगर आप सिन नंबर समझिए बात को, हर एक कंपनी का एक यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर होता है, डायरेक्टर का होता है डिन नंबर, एक व्यक्ति का होता है पैन कार्ड या आधार कार्ड, उसी प्रकार से कंपनी का होता है कॉर्पोरेट आइडेंटिफिकेशन नंबर। और कौन अलॉट करता है यहाँ पे, रजिस्ट्रार, ROC allot करता है, ऐसी वाली बात है। अब आपने जितने भी डॉक्यूमेंट्स या इंफॉर्मेशन आपने दिए थे, तो क्या आपको ये डॉक्यूमेंट्स वगैरह को आपको लगता नहीं समेट के रखना होगा अपने पास? हाँ सर, हम लोग को इन चीजों को समेट के रखना होगा, मतलब हमें इसे मेंटेन करना होगा, ठीक है, till dissolution under this act. तो जब तक कंपनी डिसॉल्व नहीं हो जाती ना, तब तक हम ये सारे डॉक्यूमेंट्स को एकदम बढ़िया तरीके से क्या करेंगे, संभाल के रखने वाले हैं। अब फिफ्थ पॉइंट के ऊपर मैं आ जाता हूं। सर फिफ्थ पॉइंट में क्या बोला जा रहा है, अगर आप यहाँ पे इनकरेक्ट इंफॉर्मेशन या फॉल्स या झुट्टू झुट्टू इंफॉर्मेशन अगर आप फर्निश करते हो, तो अगर आप झुट्टू झुट्टू इंफॉर्मेशन फर्निश करते हो या सप्रेस, सप्रेस का मतलब होता है मटेरियल, कोई ऐसी, देखो मटेरियल फैक्ट का मतलब होता है यहाँ पे कोई ऐसी फैक्ट या कोई ऐसी इंफॉर्मेशन जो सामने वाले के यूजर डिसीजन को चेंज कर लेता है, तो उस चीज को मटेरियल फैक्ट बोला जाता है। आपने ऐसे मटेरियल फैक्ट को छुपा के रखा, सप्रेस करके रखा, तो ऐसे केस की बात की जा रही है, और वो भी कब, at the time of incorporation. मतलब क्या बोला जा रहा है कि सर जब आप कंपनी को इनकॉर्पोरेट कर रहे हो ना, तो आप झुट्टू झुट्टू बोल रहे हो, आप फॉल्स इंफॉर्मेशन को दे रहे हो, इनकरेक्ट इंफॉर्मेशन को दे रहे हो, मटेरियल फैक्ट को सप्रेस कर रहे हो at the time of incorporation, है ना, at the time of incorporation. तो ऐसा बोला जा रहा है कि जो भी व्यक्ति अवेयर था ये इंफॉर्मेशन के बारे में, अरे भैया उसको तो लपेट डालेंगे सेक्शन नंबर 447 फॉर फ्रॉड के अंदर। 447 ऑफ companies act फ्रॉड के बारे में बात करता है कि कौन सी कौन सी पेनल्टीज लगाएंगे, क्या क्या करेंगे। तो 447 में जम के दो डालेंगे उसको, ऐसे व्यक्ति को बेटा जिसको ये पूरे इंफॉर्मेशन के बारे में पता था ना, ऐसी वाली बात यहां पे बोली जा रही है। अब सर सेकंड, अब देखो अगर कंपनी ऑलरेडी इंकॉर्पोरेट हो जाती है और उसके बाद आरओसी को लगता है अपने साथ तो खेल हो गया है करके, तो ऐसे केस के अंदर यहां पे क्या बताइए ना मुझे जल्दी से सर, यहां पे क्या हो सकता है? यहां पे हम लोग जो भी फर्स्ट डायरेक्टर्स या जिन भी कंपनी लोगों ने यहाँ पे डिक्लेरेशन वगैरह किया था और जो हमारे फर्स्ट डायरेक्टर्स है ना, हम उनको 447 के अंदर लपेट डालते हैं, ऐसी वाली बात बोली। यहाँ पे देखो फर्स्ट डायरेक्टर के साथ साथ जो डिक्लेरेशन वाले CA CA CMA और यहाँ पे कौन डायरेक्टर्स, उन लोगों को लपेट लिया जा रहा है, ऐसी वाली बात यहाँ पे आ रही है। क्या आप इस बात को सभी लोग समझ रहे हैं? बोलो ना जल्दी से मुझे। तो इन लोगों को 447 के अंदर लपेटा है। अब देखिए ऑर्डर ऑफ ट्रिब्यूनल, मान लीजिए जैसे फॉर एग्जांपल ट्रिब्यूनल को कोई व्यक्ति अप्लाई करता है, ट्रिब्यूनल को कोई एप्लीकेशन करता है, कोई भी व्यक्ति कर सकता है, दूसरी कंपनी कर सकती है, मेंबर्स कर सकते हैं, सब्सक्राइबर्स कर सकते हैं, आम जनता, मैंगो पब्लिक, हाँ मैंगो पीपल, कोई भी कर सकता है, इस चीज का आप ध्यान रखना। तो ऐसे केस के अंदर और ट्रिब्यूनल को लगता है कि हाँ कंपनी तो फॉल्स इंफॉर्मेशन या इनकरेक्ट इंफॉर्मेशन को देख के आई है करके, समझ रहे हैं आप बात को, company incorrect information false information का सहारा लेके ट्रिब्यूनल ने क्या किया, ट्रिब्यूनल को एप्लीकेशन किया गया और ट्रिब्यूनल अगर सेटिस्फाई होता है और सिचुएशन अगर वारंट करता है तो ऐसे केस के अंदर ट्रिब्यूनल ऑर्डर को पास करेगा। बोलिए जल्दी से, ट्रिब्यूनल क्या करेगा? ट्रिब्यूनल सर ऑर्डर को पास करता है। अच्छा, ट्रिब्यूनल ऑर्डर को पास करेगा, हाँ कौन से ऑर्डर को पास करेगा? रेगुलेशन ऑफ मैनेजमेंट से रिलेटेड बात करता है। जैसे कि अगर मैं बात करूं आपके साथ फॉर एग्जांपल, जैसे देखिए अगर मैं बात करूं ये एमवी ओला कंपनी के अंदर बहुत ज्यादा फ्रॉड है ना, तो ट्रिब्यूनल कह सकता है एक काम करो आईजी सर, आप ये एमवी ओला के मैनेजमेंट में जाके एक काम करो, आप मैनेज करो कंपनी के अंदर, यहाँ के लोग बहुत छोटे एक नंबर के फ्रॉड ही फ्रॉडा किए जा रहे हैं। तो ऐसे केस के अंदर रेगुलेशन ऑफ मैनेजमेंट के लिए हम लोग क्या करेंगे, ऑर्डर पास कर सकता है। दूसरा कह देंगे एक काम करो, कंपनी की लाइबिलिटी अनलिमिटेड कर डालो करके, अगर किसी का भी पैसा डूबा तो कंपनी को और प्रमोटर को अपना घर बार बेच के इसका पैसा देना होगा। तीसरी वाली चीज क्या बोला जा रहा है यहाँ पे, company removal of the name of company from register, जो रजिस्टर ऑफ कंपनीज में नाम दाखिला हुआ है ना बेटा, उसको रिमूव कर डालेंगे कंपनी के नाम को। उसके बाद बोला जा रहा है वाइंडिंग अप करा दो इस कंपनी का, और बोला जा रहा है जो भी ऑर्डर हमको ठीक लगता है हम वो ऑर्डर को भी यहाँ पे पास कर सकते हैं। क्या आप इस बात को सभी लोग समझ रहे हैं क्या? बोलो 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 जल्दी से। यस सर, सबसे पहला क्या बोला जा रहा है, अगर मुझे ठीक लगता है मैं रेगुलेट करवा सकता हूं मैनेजमेंट ऑफ कंपनी को, दूसरा लाइबिलिटी को अनलिमिट कर दिया, तीसरा रिमूवल ऑफ the, मतलब क्या, रिमूव करो काम कंपनी के इस नाम को। और उसके बाद क्या बोला जा रहा है, उसके बाद वाइंडिंग अप बोला जा रहा है और आखिरी में बोला जा रहा है यहाँ पे पास सच ऑर्डर्स, जो भी मुझे ठीक लगे, मैं क्या वैसे ऑर्डर्स को यहाँ पे पास कर सकता हूँ क्या? बिल्कुल बिल्कुल पास कर सकता हूँ, ऐसी वाली बात यहाँ पे बोली जा रही है। ठीक है, बताइए मुझे फास्ट तो नहीं लग रहा? अगर लग रहा है तो रेगुलर लेक्चर नहीं किया है ढंग से। आओ उसके बाद अगर मैं बात करूँ provided that before making any order, क्या बोला जा रहा है यहाँ पे, बिफोर मेकिंग कोई भी ऑर्डर आपने सबसे पहले तो ROBH देना चाहिए। किसको? कंपनी को ROBH देना चाहिए। एक रीजनेबल अपॉर्चुनिटी दे दो, भैया तुम्हें कुछ अपने सफाई में कुछ कहना है क्या, तो बता दो करके। और दूसरी वाली चीज क्या बोली जा रही है, जो भी डायरेक्शन या जो भी ट्रांजैक्शंस कंपनी ने एंटर किया है ना, सुनिए, जो भी ट्रांजैक्शंस कंपनी ने एंटर किया है उसको मेरे को एक बार चेक करना पड़ेगा, है ना। मैं देखूंगा उसमें obligations, payment of any liability वगैरह तो नहीं हो रही है, मैं उस चीज को चेक करूंगा। अब यहां पे बोला जा रहा है एक स्पाइसी फॉर्म यहां पे दिया गया, पटापट पटापट चीजों को करने के लिए, ईज ऑफ बिजनेस को करने के लिए स्पाइसी फॉर्म यहां पे इशू यहां पे किया गया है। क्या आप इस बात को, क्या आप इस चीज को सभी लोग समझ रहे हैं? बोलो जल्दी से, तो फिर मैं नेक्स्ट वाले चीज के ऊपर चल सकता हूं और वो हमारा होने वाला है कौन सा, incorporation of one person company से रिलेटेड यहां पे बात आ जाती है। अब देखिए incorporation of company का मतलब क्या होने वाला है। सबसे पहली चीज अगर मैं बात करूं आप लोगों के साथ तो सुनिए, ध्यान दीजिएगा एकदम औसम तरीके से। Law in respect of the formation of OPC provide करता है कौन से चीज से रिलेटेड? सर ये बात करता है यहाँ पे the memorandum of OPC shall indicate the name of other person. मतलब सबसे पहला तो बोल रहा है कि जो मेमोरेंडम होने वाला है ना, MOA को बोला जाता है charter document of the company. तो MOA जो कंपनी का होता है उसके अंदर कंपनी नाम स्पेसिफाई करेंगी ऐसे व्यक्ति का जो नॉमिनी बनने वाला है। अगर कल चल के हमारे सब्सक्राइबर्स या मेंबर की डेथ हो गई तो आखिर कौन बनेगा हमारा सरताज, कौन बनेगा हमारा मेंबर, उसके बारे में बात करता है। दूसरा, ये जो अदर पर्सन है क्या इसको प्रायर कंसेंट देना होगा क्या? ऑब्वियस। क्या वो कंसेंट को विड्रॉ कर सकता है क्या? ऑब्वियस। उसके बाद the member of OPC at any time change the name of such other person by giving notice to the company and the company shall intimate to registrar करके। मतलब क्या बोला जा रहा है, the member of OPC may at any time change the name of such other person. अगर कंपनी एक है तो वो कभी भी, क्या बोल रहा हूं मैं, वो कभी भी क्या कर सकती है बेटा, दूसरे पर्सन का नाम बिल्कुल बिल्कुल यहां पे अलॉट कर सकती है, हटा सकती है एग्जिस्टिंग नॉमिनी को दूसरे कंपनी का नाम देके आरओसी को इन्फॉर्म उसे करना होगा। तीसरी वाली बात क्या, उसके बाद क्या बोला जा रहा है, सच चेंज, इसे हम लोग अल्ट्रेशन ऑफ मेमोरेंडम कहेंगे क्या? नो नो नो, इसे हम लोग अल्ट्रेशन ऑफ मेमोरेंडम नहीं कहते हैं। अब सर मुझे एक बात बताइए, कौन व्यक्ति नॉमिनी और मेंबर बन सकता है ओपीसी का? तो सबसे पहली बात बोली जा रही है उसका नेचुरल पर्सन, इंसान होना बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है। <clears throat> और उसके बाद भी इंडियन सिटीजन होना भी बहुत ज्यादा जरूरी है। सर इंसान भी हो, इंडियन सिटीजन हो, ठीक है, फिर चाहे वो इंडिया में रहता हो या नहीं रहता हो उससे फर्क नहीं पड़ता, लेकिन सिटीजनशिप उसके पास इंडिया की होनी चाहिए, ठीक है। ओके सर, ये इनकॉर्पोरेट कर सकता है ओपीसी और नॉमिनी भी बन सकता है ओपीसी का। एक और चीज बता दूं, रेसिडेंट इन इंडिया का मतलब क्या होता है, वो state in the period of 120 days और मोर, 120 दिन से ज्यादा अगर भारत में आप रह लेते हो पिछले फाइनेंशियल ईयर के अंदर, पिछले फाइनेंशियल फाइनेंशियल ईयर की बात की जा रही है, तो पिछले फाइनेंशियल ईयर में अगर आप 120 दिन से ज्यादा इंडिया में रह लेते हो तो ऐसे केस के अंदर हम लोग क्या कहते हैं कि आप माने जाएंगे हमारे रेसिडेंट इन इंडिया माने जाते हो। क्या माने जाते हो? रेसिडेंट इन इंडिया माने जाते हो। अब ये जो नेचुरल पर्सन है ये एक कंपनी के अंदर ही क्या रह सकता है, मेंबर रह सकता है, और ये एक कंपनी के अंदर ही क्या रह सकता है, नॉमिनी रह सकता है। मतलब सर वन, देखो एक अगर मेंबर है तो वो एक जगह नॉमिनी रह सकता है और एक जगह मेंबर रह सकता है। सर मुझे बताइए, मैं मेंबर हूं खुद केस में और दूसरे जो वन पर्सन कंपनी उसमें मेंबर की डेथ हो जाती है, अब मैं वहां पे मेंबर बन जाता हूं, तो मेरे को 180 दिन के अंदर चूज करना होगा मैं आखिर किसका होना चाहता हूं करके, इस चीज का आप ध्यान रखिएगा। समझ रहे हैं आप बात को? तो ये वाली बात बोली जा रही है। तो अगर कोई नेचुरल पर्सन है ना, तो ऐसे केस के अंदर अगर मान लीजिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मीट कर जाता है, मतलब एक व्यक्ति फना हो गया और ऐसे केस के अंदर मैं दोनों जगह मेंबर बन गया, तो 180 दिन के अंदर मुझे डिसीजन लेना होगा कि भैया मुझे कौन अपना रहा है या मैं किसको अपना रहा हूं करके, ऐसी वाली बात बोली जा रही है। क्या माइनर यहाँ पे मेंबर या नॉमिनी बन सकता है क्या? No baby no. उसके बाद सेक्शन 8 कंपनी, मुझे बताइए क्या company can not be incorporate या converted into a company under section 8 करके, ऐसी वाली बात यहाँ पे बोली जा रही है। फिर बोला जा रहा है एनबीएफसी एक्टिविटीज भी मैं कैरी आउट नहीं कर सकता, मतलब सेक्शन 8 कंपनी भी नहीं हो सकता और उसके अलावा एनबीएफसी एक्टिविटीज को, non banking financial investment activities को भी मैं यहाँ पे कैरी आउट नहीं करवा सकता, ऐसी वाली बात यहाँ पे बोली जा रही है। क्या आप इस बात को सभी लोग समझे? बोलो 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 जल्दी से मुझे, क्या आप इस बात को सभी लोग समझे? एक बार फटाफट रीड करो वन पर्सन कंपनी से रिलेटेड पूरे पूरे पेजेस पलटाओ धन्य से, फिर मैं सेक्शन नंबर 8 के ऊपर चल रहा हूं, ठीक है। हाँ <clears throat> चलो ध्यान दीजिएगा। देखो मैं अगर बात करूं आप लोगों के साथ सेक्शन 8 कंपनी के बारे में मैं बात करूंगा, जो बात करता है formation of the companies with charitable object से रिलेटेड यहाँ पे चर्चा करता है। मतलब मैं यहाँ पे कह रहा हूं कौन सी वाली चीज सुन लेना आप बात को अच्छे से। सर ये बोला जा रहा है कि जो कंपनी चैरिटेबल ऑब्जेक्ट से रिलेटेड यहाँ पे चर्चा कर रहे हैं, मतलब क्या कंपनी बन रही है और ये कंपनी का काम क्या है, चैरिटेबल ऑब्जेक्ट्स को कैरी आउट करवाना। मतलब सर आप सबसे पहली बात तो बताइए object of formation of section 8 company, हमारा पर्पस क्या है सेक्शन 8 कंपनी बनाने का? तो हमारा सर पर्पस है यहाँ पे to promote the charitable objects. क्या है सभी लोग बोलो, to promote the charitable objects. Sir charitable objects कौन से कौन से होते हैं? तो देखो यहाँ पे सबसे पहले कॉमर्स आर्ट साइंस, स्कूल की चीजें याद करो आपको, कॉमर्स आर्ट साइंस हुआ था, फिर स्पोर्ट्स करवाते थे, एजुकेशन नाम के लिए करवाते थे, उसके बाद लैब होता था तो रिसर्च होते थे, है ना। फिर यहाँ पे अगर मैं बात करूं सोशल वेलफेयर एक्टिविटीज नहीं होती थी कि आपको ऐसा पर्ची पकड़ा दी जाती थी, बोले पैसे कलेक्ट करके लाओ हमारे लिए, है ना। तो ऐसे केस के अंदर वो हुआ सोशल वेलफेयर एक्टिविटीज थी। उसके बाद रिलीजियस एक्टिविटीज या चैरिटी प्रोग्राम्स होते थे।
फिर यहाँ पे प्रोटेक्शन ऑफ एनवायरनमेंट से रिलेटेड वो झाड़ लगा और वो सब चीजें यहाँ पे हुआ करती थी। तो ऐसे केस के अंदर स्कूल के चीजों को याद करना, तो स्कूल को हमने याद कर लिया तो art, commerce, science, education, research तो आ ही जाता है ध्यान में। उसके बाद सोशल वेलफेयर एक्टिविटीज, रिलीजियस या चैरिटी वाली एक्टिविटीज और प्रोटेक्शन ऑफ एनवायरनमेंट, ये सारी की सारी चीजें यहाँ पे आ जाती है। और कंपनी क्या करती है, जो भी प्रॉफिट कमाती है ना, जितना भी प्रॉफिट कमाती है वो पूरा का पूरा प्रॉफिट अपना इस ऑब्जेक्ट्स के अंदर या ये ऑब्जेक्ट्स के अंदर अपना पूरा का पूरा प्रॉफिट लगा देती है। तो उस चीज को हम लोग क्या कहते हैं, सभी लोग बताइए। उस चीज को सर बोला जाता है चैरिटेबल ऑब्जेक्ट से रिलेटेड चीज है। क्या बोला जाता है बोलो ना, चैरिटेबल ऑब्जेक्ट से रिलेटेड यहाँ पे बात की जा रही है। आप यहाँ पे डायग्राम को देख सकते हैं, not for profit company, object of the company होता है art, commerce, science, sports, education, research, social welfare, charity, religion, protection of environment, ऐसा बोला जा रहा है। सर प्रॉफिट हम लोग केवल और केवल प्रमोशन अपने ऑब्जेक्ट्स का करने के लिए ही करते हैं। और आखिरी में बोला जा रहा है जो डिविडेंड होता है ना, क्या हम लोग उसको डिस्ट्रीब्यूट करते हैं क्या बाबू? नहीं सर, हम लोग उसको डिस्ट्रीब्यूट नहीं करते हैं। डिविडेंड को हम लोग हमारे प्रॉफिट्स को ये करने के लिए ही, प्रॉफिट्स को मतलब सॉरी ऑब्जेक्ट्स को प्रमोट करने के लिए ही हम लोग डिविडेंड को लगवा देते हैं। ऐसी वाली बात है। जैसे क्राई हो गया, बीइंग ह्यूमन हो गया, बोलने के लिए बीइंग ह्यूमन, आंखें बीइंग ह्यूमन क्राई ही करवाता है बेटा उसके प्राइसेस देख के। तो ऐसे केस के अंदर मैं कहूंगा आपके साथ, लेकिन वो भी चैरिटेबल ऑब्जेक्ट्स वाली कंपनी यहां पे मानी जाती है। चलो अब देखो पावर ऑफ सेंट्रल गवर्नमेंट। मैं आपको एक बात बताऊं, सेंट्रल गवर्नमेंट यहां पे अलाउ करता है, सेंट्रल गवर्नमेंट अलाउ करता है, सभी लोग बोलेंगे क्या बोला, section allow, central government allow करता है कि कोई भी व्यक्ति या कोई भी एसोसिएशन यहां पे क्या कर सकता है, सेक्शन 8 कंपनी बना सकता है। और ये जो सेक्शन 8 कंपनी वो बना रहा है ना बेटा, उसके नाम के आगे लिमिटेड या प्राइवेट लिमिटेड नाम नहीं लगाए तो भी चलने वाला है। मतलब सर आप ये बोल रहे हो कि प्राइवेट लिमिटेड या लिमिटेड शब्द नहीं भी लगाओगे तो भी यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट अलाउ करता है क्या रजिस्टर करने के लिए? हाँ सर अलाउ करता है। तो देखो, by issuing the licence on such condition it deems fit करके, तो यहां पे बोला जा रहा है कि ऐसे केस में सेंट्रल गवर्नमेंट लाइसेंस को इशू करता है और अलाउ करता है कि तुम अगर सेक्शन 8 कंपनी कर रहे हो तो हम लिमिटेड या प्राइवेट लिमिटेड शब्द आपको नहीं भी यूज करोगे तो भी चल जाएगा, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, बिल्कुल कोई टेंशन की बात इसके अंदर नहीं लग रही है, ठीक है। तो ऐसी वाली बात यहां पे बोली जा रही है। Where it is prove to the satisfaction of central government that company registered under the act या previous has been formed with any of the object या with restriction prohibition by the licence may allow company to register, जिसके अंदर वो लिमिटेड या प्राइवेट लिमिटेड शब्द का प्रयोग यहां पे नहीं करने देगा, ऐसी वाली बात है। सेकंड वाली चीज देखो, privileges of the limited company. अब लिमिटेड कंपनी के प्रिविलेजेस क्या होते हैं? ऑब्वियस सी बात है, लाइबिलिटी लिमिटेड हो जाती है, तो कल चल के अपने ऊपर कुछ भी आ सकता है क्या नहीं आ सकता है। सर अगर एक कोई पार्टनरशिप फर्म है वो मेंबर बनना चाहती है सेक्शन 8 कंपनी का, बन सकती है, बिल्कुल बिल्कुल बन सकती है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। सर सेक्शन 8 कंपनी है वो अपने ऑब्जेक्ट्स को चेंज करना चाहती है, वो अपने ऑब्जेक्ट्स को बदलना चाहती है, एमओए और एओए को चेंज करना चाहती है, आप कर सकते हो, लेकिन पहले प्रायर परमिशन लगेंगी भैया सेंट्रल गवर्नमेंट की, तब जाके सेक्शन 8 कंपनी को हम आपको आपके अप्रूवल्स को चेंज करने देंगे, अदरवाइज तब तक हम आपको चेंज नहीं करने दे रहे।
अगर आप किसी भी दूसरे कंपनी के अंदर कन्वर्ट करना चाहते हो ना, तो अगेन आपको यहाँ पे क्या करना होगा, अगेन आपको यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट से ही पूछना होगा। जैसे देखो, company register may convert itself into the company of any other only after complying with such conditions, है ना। तो आपको कंडीशंस को पहले कंप्लाई करो और उसके बाद ही चीजें हो सकती है। अब जो कन्वर्ट करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, जनरल मीटिंग के अंदर स्पेशल रिजोल्यूशन पास करना होगा और उसके बाद ही आप क्या कर सकते हो, अदर काइंड में आप क्या कर सकते हो, बिल्कुल बिल्कुल अदर काइंड में आप खुद को बदल सकते हो। ऐसी वाली बात यहां पे बोली जा रही है। लिख के रखो, जनरल मीटिंग से स्पेशल रेजोल्यूशन, फिर आप कन्वर्जन अलाउ होता है। अब रिवोकेशन ऑफ लाइसेंस, अगर मुझे ऐसा लगता है तो क्या मैं अपने लाइसेंस को रिवोक कर सकता हूं क्या? फटाफट सभी लोग बताएंगे, क्या मैं लाइसेंस को रिवोक कर सकता हूं? हाँ सर, हम लोग लाइसेंस को बिल्कुल बिल्कुल रिवोक कर सकते हैं, उसके अंदर कोई दो राय नहीं है। मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट, हम नहीं बेटा, सेंट्रल गवर्नमेंट अगर चाहे ना तो वो क्या कर सकती है, लाइसेंस को रिवोक कर सकती है। मान लो जैसे अगर सेंट्रल गवर्नमेंट को पता लगता है कि आपने अपने कंपनी के अफेयर्स को, मतलब आपने अपने कंपनी के कामकाज को ठीक ढंग से नहीं निभाया है, फ्रॉड किया आप लोगों ने, वॉयलेट किया कंपनी के ऑब्जेक्टिव्स को, आपने वहां पे ऑब्जेक्ट में लिखा है लोगों को एजुकेशन देना, आप एजुकेशन छोड़ो, वहां से आप ड्रग्स बिचवा रहे हो बेटा लोगों से, तो ऐसे केस के अंदर आपने अपने वॉयलेट किया आपने अपने ऑब्जेक्टिव्स को, या अपने पब्लिक इंटरेस्ट में अगर कामकाज नहीं किया ना, तो सेंट्रल गवर्नमेंट बोलेगा सबसे पहले इनके नाम के आगे लिमिटेड या प्राइवेट लिमिटेड शब्द लगाओ करके, बस बस बहुत हुआ। मतलब यहां पे। और सेंट्रल गवर्नमेंट आपको इश्यू करेगा रिटर्न नोटिस, जहां पे वो बता रहा है कि मेरी इच्छा हो रही है कि मैं आपके लाइसेंस को रिवोक कर डालूं करके, नहीं नहीं मेरी इच्छा हो रही है मैं आपके लाइसेंस को रिवोक करूं। तो सबसे पहला क्या बोला, सेंट्रल गवर्नमेंट अगर चाहे, मे बाय ऑर्डर ना, पक्का नहीं है, मे बाय ऑर्डर अगर वो चाहे तो लाइसेंस को रिवोक कर सकती है, जब उसको ऐसा पता लगता है कि कंपनी फ्रॉडुलेंटली काम कर रही है या कंपनी वॉयलेट कर रही है अपने ऑब्जेक्टिव्स को। वॉयलेट करने का मतलब होता है उल्लंघन करना अपने ऑब्जेक्ट्स का, ऑब्जेक्ट का मतलब होता है पर्पस, जिस कंपनी, जैसे मेरे कंपनी का पर्पस है पानीपुरी लाना, मैं वड़ा पाव बेच रहा, तो ऐसा नहीं चलता है, ठीक है। तो ऐसी वाली बात यहाँ पे बोली, तो उसे मैं वॉयलेशन का मतलब आपको समझा रहा था, वॉयलेशन ऑफ ऑब्जेक्ट का। तो ऐसे केस के अंदर या आप कंपनी के हित में काम नहीं कर रहे, आप पब्लिक इंटरेस्ट में काम नहीं कर रहे हो आप, तो ऐसे केस के अंदर हम प्राइवेट लिमिटेड या लिमिटेड शब्द हम आप लोगों के नाम के आगे लगवा देते हैं। जब लाइसेंस यहाँ पे रिवोक होता है ना, तो ऐसे केस के अंदर समझना बात को ध्यान रखना, लाइसेंस रिवोक होता है ना, तो यहाँ पे अगर देखो where licence is revoke central government में बाय ऑर्डर if satisfied, तो वो डायरेक्ट कर सकती है कंपनी का वाइंडिंग अप करवा सकती है। क्या करवा सकती है बोलो? वाइंडिंग। ये समेटो रहे तुम्हारे, एक काम करो अपने असेट्स को सेल कर दो और क्या करो अपने लाइबिलिटीज को पे कर डालो करके, ऐसी वाली बात यहाँ पे करवा सकती है, बिल्कुल बिल्कुल करवा सकती है। लेकिन एक चीज का आप ध्यान रखना, एक चीज का क्या, हाउएवर, लेकिन ऐसा ऑर्डर तभी पास किया जाएगा जब ROBH दिया जाता है, मतलब रीजनेबल अपॉर्चुनिटी ऑफ हर्ड जब दिया जाता है ना, केवल और केवल तब ऐसा ऑर्डर यहां पे पास होने वाला है। तो सबसे पहला बोला कॉन्ट्रावेंशन किया, दूसरा लाइसेंस रिवोक होगा, वाइंडिंग अप, लेकिन केवल और केवल ROBH देने के बाद। उसके बाद बोला जा रहा है where licence is revoked and where the central government is satisfied that it is essential in the public interest that the company registered. अगर सेंट्रल गवर्नमेंट चाहे ना तो समझिए बात को, ये अमलगमेट करवा सकती है किसी और कंपनी के साथ, इस चीज का आप ध्यान रखना। बहुत हो गया तेरा करके, चल एक काम कर अमलगमेट हो जा, ऐसी वाली बात, लेकिन उसका सिमिलर ऑब्जेक्ट्स होने चाहिए, तब जाके ही हम लोग क्या कहेंगे कि अमलगमेशन यहाँ पे बिल्कुल बिल्कुल करवा सकती है। और ऐसे केस के अंदर प्रॉपर्टी, पावर्स, राइट्स, अथॉरिटीज जो होती है ना, वो पूरे के पूरे बाय ऑर्डर, बोलो ना जल्दी से, वो पूरे के पूरे बाय ऑर्डर दूसरे कंपनी के पास चले जाते हैं। अगर कंपनी का वाइंडिंग अप या डिसोल्यूशन होता है बेटा, तो ऐसे केस के अंदर if there remains after satisfaction of debt and liabilities, अगर फिर भी कोई असेट बच जाते हैं ना, तो वो किसी दूसरे कंपनी को क्या कर दिए जाते हैं, ट्रांसफर कर दिए जाते हैं, जिसके सिमिलर ऑब्जेक्टिव्स होते हैं। समझ रहे हैं आप बात को, ऐसी वाली बात यहां पे बोली जा रही है। तो सिमिलर ऑब्जेक्टिव्स वाले कंपनी को, बोलो ना, सिमिलर ऑब्जेक्टिव्स वाले कंपनी को बचे कुछ असेट्स ट्रांसफर कर दिया जाता है। हम आपको शेयर होल्डर्स को थोड़ी ले जाने देंगे यार, शेयर होल्डर्स को थोड़ी ले जाने देंगे। और उसके बाद पनिशमेंट वगैरह भी दी जाती है। पनिशमेंट आप जानते हो कि अगर कंपनी है तो 10 लाख से 1 करोड़, अगर ऑफिसर इन डिफॉल्ट है तो ऐसे केस के अंदर 25,000 से लेकर 25 लाख तक, और 447 के अंदर तमाचा, ये दोनों चीजें इसके अंदर आ जाती है। तो कॉन्ट्रावेंशन की बात करूं तो लाइसेंस रिवोक हो सकता है, दूसरा पनिशमेंट हो सकती है कंपनी को 10 लाख से 1 करोड़ तक, और ऑफिसर है तो 25,000 से 25 लाख, अगर फ्रॉड है तो 447 के अंदर तमाचा। कुछ एक्सेप्शंस के बारे में यहाँ पे बोला गया है। वैसे तो आप जानते हो नोटिस आपको 21 दिन का देना होता है, चैप्टर नंबर 7 में आप लोगों ने पढ़ रखा होगा, याद तो है ना। उसके बाद यहाँ पे लेकिन आपको 14 डेज का ही नोटिस लगता है। मिनिमम नंबर ऑफ डायरेक्टर्स या इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स का प्रोविजन या अप्लाई नहीं होता। और जो फालतू की कमिटीज होती है जैसे नॉमिनेशन एंड रेम्यूनरेशन कमेटी और शेयर होल्डर रिलेशनशिप कमेटी, ये फालतू चीज़ें, ये फालतू खर्चे करने की जरूरत नहीं है। पैसे ही आपके पास पैसा बहुत लिमिटेड है तो अपने पैसे को बचा के रखिए, ऐसी वाली बात यहाँ पे बोली जा रही है। फटाफट एक बार गो थ्रू करो जल्दी से सेक्शन नंबर 8 को, जल्दी से गो थ्रू करेंगे बिल्कुल। चलिए चले आगे, यस आ जाइए। अब मैं अगर बात करूं आपके साथ सेक्शन नंबर 9 के रिगार्डिंग हम लोग बात करेंगे। सेक्शन नंबर 9 में कौन सी वाली चीज देख रहे हैं, देखिए इफेक्ट ऑफ रजिस्ट्रेशन से रिलेटेड बात कर रहे हैं कि अगर आप कंपनी, समझिए बात को, कि अगर आप कंपनी को इनकॉर्पोरेट करते हो ना, तो ऐसे केस के अंदर समझना, अगर आप कोई भी कंपनी को इनकॉर्पोरेट कर देते हो तो सेक्शन नंबर 9 का कहना है कि जब कंपनी इनकॉर्पोरेट हो जाती है तो उसके बाद जितने भी फीचर्स ऑफ कंपनी है ना, वो पूरे के पूरे फीचर्स क्या हो जाते हैं, एक्टिवेट हो जाते हैं। जैसे कि अगर मैं बात करूं कॉमन सील होता है, लिमिटेड लायबिलिटी होता है, वो बाकी सारी की सारी चीजें क्लैप्स करके एक चीजें होती थी, स्लैब्स करके चीजें हम लोग देखते हैं, तो ऐसी पूरी की पूरी चीजें क्या हो जाती है जहां पे लागू हो जाती है। जैसे कि आप देख सकते हैं, जैसे ही कंपनी अकॉर्डिंग टू सेक्शन 9 क्या कह रहा है कि या the subscribers of memorandum and all person from time to time वो मेंबर्स ऑफ कंपनी बन जाते हैं। और ये जो बॉडी कॉर्पोरेट आप रजिस्टर करते हो ना बेटा, ये all functions they are capable of exercising all functions of incorporate company. जैसे परपेचुअल सक्सेशन हो गया, वो अपने नाम पर यहाँ पे जमीन को होल्ड करके रख सकते हैं क्या? यस सर, जमीन को होल्ड कर सकते हैं, प्रॉपर्टी को परचेज कर सकते हैं, सेल कर सकते हैं, मूवेबल इमूवेबल सारी सारी चीजों को, tangible intangible to the contract, और वो स्यू कर सकते हैं कंपनी को या कंपनी स्यू कर सकती है दूसरे लोगों को। मतलब बेसिकली सारी चीजें पूरे के पूरे फीचर्स एक्टिवेट हो जाता है, ऐसे पहली वाली बात बोली जा रही है। From the date of incorporation company एक लीगल पर्सन एग्जिस्टेंस में आ जाती है, समझना बात को, है ना, लीगल पर्सन। और ऐसे केस के अंदर जो बाइंडिंग कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है कंपनी और उसके मेंबर्स के बीच में, जो एमओए और एओए के द्वारा दिखाया जाता है, ऐसी वाली बात यहाँ पे आ जाती है। सर अच्छा मुझे एक बात बताइए, एक लीगल पर्सनालिटी इमर्ज हो जाती है from the moment registration of the company. जैसे ही आप रजिस्टर करते हो और सब्सक्राइब करते हो एमओए को, तो ऐसे केस के अंदर कंपनी अलग पर्सन मान ली जाती है और उसको बनाने वाले जो लोग हैं ना वो अलग मान लिए जाते हैं, separate legal entity, separate legal entity उस चीज के रिगार्डिंग यहां पे बात की जा रही है। कंपनी चाहे तो सर खुद के नाम पे क्या शेयर्स को दूसरे कंपनी के शेयर्स खरीद सकती है क्या? बिल्कुल खरीद सकती है। वो कंट्रोलिंग कंपनी भी बन सकती है, वो दूसरे कंपनी को कंट्रोल कर सकती है, और उस हिसाब से कैरेक्टर ऑफ कंपनी को देखा जाता है, जैसे कि वो होल्डिंग तो नहीं है, वो एसोसिएट तो नहीं है, वो सब्सिडरी तो नहीं है, इसे कैरेक्टर ऑफ कंपनी बोला जा रहा है। तो ऐसे केस के अंदर कैरेक्टर डिपेंड करता है कि वो कितने दूसरे कंपनी को एक्वायर कर रही है, उसके बेसिस के ऊपर कैरेक्टर यहाँ पे देखा जाता है। और अगर लॉ यहाँ पे रिकॉग्नाइज करती है कंपनी और मेंबर्स अलग अलग लोग यहाँ पे होते हैं। मुझे बताइए सर, गवर्नमेंट कंपनी के शेयर्स को कौन हेल्ड करता है? प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया हेल्ड करता है, ऐसी वाली बात यहाँ पे बोली जा रही है। जो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया है बेटा, पूरे पूरे गवर्नमेंट कंपनी के जितने भी शेयर्स होते हैं वो उसके नाम पे होते हैं, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के नाम पे होते हैं। एमसीक्यू के लिए पूछा जा सकता है, बाकी ऐसा सेक्शन यहाँ पे आने नहीं वाला है आपके एग्जाम के पर्सपेक्टिव व्यू से, ठीक है। अब मैं अगर बात करूं आपके साथ, अब हम लोग चालू करने जा रहे हैं मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन से रिलेटेड। अब हम लोग एकदम बढ़िया तरीके से पढ़ेंगे और एमओए से रिलेटेड चीजों को जानेंगे। अच्छी तरीके से ध्यान दीजिएगा सबके सभी लोग। सर एमओए का मतलब क्या होता है? एमओए का मतलब होता है सर जो आपने ओरिजिनली फ्रेम किया और अल्टर किया समय टू समय as per company law. Simple सी बात होती है सर, एमओए एक ऐसा डॉक्यूमेंट है जो फॉर्मेशन ऑफ कंपनी से रिलेटेड चर्चा करता है और एओए उसके कॉन्स्टिट्यूशन को डिफाइन करता है। फिर से एमओए एक ऐसा डॉक्यूमेंट है जो कंपनी के फॉर्मेशन से रिलेटेड एक बेस डॉक्यूमेंट बनता है, चार्टर डॉक्यूमेंट बनता है, मतलब पूरा के पूरा फाउंडेशन ऑफ कंपनी एमओए है। और एक बार फाउंडेशन तैयार हो गया तो ऐसे केस के अंदर जितने भी इंटरनल रूल्स एंड रेगुलेशंस है उसको एओए डिटरमाइन करता है, ऐसी वाली बात यहाँ पे बोली जा रही है। ठीक है, तो एमओए और एओए जो होता है ना बेटा, ये similar to the company agreements या रेजोल्यूशन जो यहाँ पे पास करते हैं वैसी वाली बात आ जाती है। अब सेक्शन नंबर 4 आप लोगों के साथ एमओए से रिगार्डिंग बात करता है। सबसे पहला यहाँ पे हम लोग बात करेंगे, पहला वाला सवाल उठता है कि ऑब्जेक्ट ऑफ रजिस्टरिंग एमओए। हम लोग हमारा पर्पस, ऑब्जेक्ट का मतलब क्या होता है, पर्पस, हम लोग क्यों आखिर रजिस्टर करना चाहते हैं एमओए को, उस चीज के रिगार्डिंग यहाँ पे बात की जा रही है। सबसे पहला क्या बोला देखो, सबसे पहली चीज बोली जा रही है कि ये स्कोप को डिफाइन करता है about the operation beyond which actions can not go. मतलब यहां पे एमओए जो होता है ना वो डिफाइन करता है कि एक कंपनी क्या कर सकती है अपने लाइफ में, एक कंपनी क्या कर सकती है और क्या नहीं कर सकती है, उस चीज को डिफाइन करता है। क्या करता है उस चीज को डिफाइन, बोलो ना जल्दी से, उस चीज को डिफाइन करता है। क्या, कौन डिफाइन, कौन, I am really sorry, कौन डिफाइन करता है सर? ऑब्जेक्ट हमारा जो एमओए है वो डिफाइन करता है। दूसरी वाली बात यहां पे बोली जा रही है कि यहां पे शेयर होल्डर्स, क्रेडिटर्स और जो भी डील कर रहे हैं ना कंपनी के साथ, उन लोगों को पता चलता है कि what are its powers and what activities they can engage in. मतलब कंपनी के क्या पावर्स है, कंपनी कौन से एक्टिविटीज को कर सकती है। सिंस मेमोरेंडम एक पब्लिक डॉक्यूमेंट होता है, तो ऐसे केस के अंदर हम लोग ऐसा मान लेते हैं कि जिस भी व्यक्ति के साथ कंपनी यहां पे बातचीत कर रही है, जिस भी व्यक्ति के साथ कंपनी कॉन्ट्रैक्ट कर रही है, उसको कंपनी के ऑब्जेक्ट्स के बारे में पहले से पता होगा, हम ऐसा मान लेते हैं। उसके बाद share holders must know the purposes for which money can be used by the company and what risk it is taking in making the investment. मतलब बोला जा रहा है कि यहाँ पे जो शेयर होल्डर है ना, उन्हें must know the purpose for which money can be used, मतलब उन्हें पता होना चाहिए कि आखिर कौन से पर्पस के लिए हम लोग पैसा को यूज कर रहे हैं और उसके बाद उसके पैसे को यूज कर रहे हैं और उसके बाद कौन सी रिस्क वो ले रहे हैं इन्वेस्टमेंट करते वक्त। जनरली देखो यार, बहुत समझे, मैं ऐसे इन्वेस्टर्स को, मतलब एक टर्म होता है ना, महाराष्ट्र में एक टर्म यूज किया जाता है, जैसे अगर हम लोग किसी को मैड कहते हैं ना तो बहताड़ करके ऐसा बोला जाता है, ठीक है। तो ऐसे केस के अंदर मैं इन्वेस्ट, जब वो अगर आप टिप्स के बेसिस पे केवल और केवल इन्वेस्टमेंट करोगे तो आपका पैसा 100% डूबने वाला है, ठीक है। तो मैंने जो टर्म बोला वो हुआ है। लेकिन अगर आप खुद जज अगर करोगे चीजों को, ऑब्वियस सी बात है हर एक व्यक्ति की रिस्क एपेटाइट अलग अलग होती है। मैं अगर कहूंगा आप लोगों के साथ कि मेरे को रिस्क ज्यादा लेना है तो मैं इक्विटी में इन्वेस्टमेंट करूंगा क्या? बिल्कुल करूंगा। सर मेरे को अगर रिस्क कम लेना है तो मैं डेट इंस्ट्रूमेंट या मैं एफडी के अंदर इन्वेस्टमेंट करूंगा। मैं एक रिस्क एडवर्स पर्सन हूं, मेरे को रिस्क ज्यादा पसंद नहीं, तो ऐसे केस के अंदर मैं एफडी में इन्वेस्ट करूं। मेरे को रिस्क बहुत पसंद तो मैं यहां पे क्या करूंगा, इक्विटी में। तो ऐसे केस में इक्विटी मतलब आप कंपनी के शेयर्स में, तो आपको पता तो होना चाहिए कंपनी क्या काम कार कर रही है। अरे सिंपल सी बात है, कंपनी के प्रॉफिट जो है ना, कंपनी के प्रॉफिट्स डिटरमाइन होते हैं किसके बेसिस पर, कंपनी के कामकाज के बेसिस के ऊपर। तो ये कामकाज के बेसिस के बारे में हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, बोलो ना, बोलते नहीं आप लोग, कब बोलोगे, बोलो जल्दी से, है ना। तो ये वाली चीज बोली जा रही है। सभी लोग बोलो क्या क्या देखा अपन लोगों ने, चार चीजें देखी। सबसे पहला स्कोप ऑफ ऑपरेशन, जिसके आगे आप नहीं जा सकते। दूसरा कौन से पावर्स और एक्टिविटीज में आप एंगेज हो सकते हो। तीसरा है ना। मुझे बताइए कि यहाँ पे तीसरा बोला जा रहा है कि जो वो व्यक्ति सामने वाले, ये सिंस एक पब्लिक डॉक्यूमेंट है, तो जिस व्यक्ति के साथ हम लोग कॉन्ट्रैक्ट में एंटर कर रहे हैं ना, उस व्यक्ति को हमारे कंपनी के बारे में नॉलेज पता है। और उसके बाद बोला जा रहा है purpose for which the money will be used, मतलब कौन से पर्पस के लिए इस पैसे को यूज किया जा रहा है, उस चीज के रिगार्डिंग यहाँ पे बात की गई है। क्या आप इस बात को समझे? यस सर, बोलिए जल्दी से मुझे यस सर, एकदम बढ़िया तरीके से समझा, है ना। अब देखो मेमोरेंडम ऑफ कंपनी के अंदर सबसे पहला कौन सा क्लॉज आता है? Name clause. Name clause मतलब यहाँ पे आप नाम ऑफ कंपनी होता है, अगर पब्लिक कंपनी है तो उसके आगे लिमिटेड होता है, और अगर प्राइवेट कंपनी है तो प्राइवेट लिमिटेड इसके अंदर आ जाता है। सेक्शन 8 के अंदर ये चीज की आवश्यकता नहीं होती दोस्तों। फिर ऑफिस, रजिस्टर्ड ऑफिस क्लॉज वो स्टेट का नाम बताता है जिस स्टेट के अंदर रजिस्टर्ड ऑफिस सिचुएट होने वाला है। जैसे अगर मैं नागपुर में रजिस्टर्ड ऑफिस डाल रहा हूँ तो महाराष्ट्र नाम उसके अंदर लिखा होगा, मैं बेंगलोर में डाल रहा हूँ तो कर्नाटका उसके अंदर लिखा होगा, मैं मुंबई में डाल रहा हूँ तो महाराष्ट्र होने वाला है, अहमदाबाद में डाल रहा हूँ तो गुजरात होने वाला है। स्टेट का नाम वहां पे दिया जाता है। ऑब्जेक्ट क्लॉज का मतलब क्या होता है? Purpose for which the propose to be incorporated. आखिर क्यों, न जाने क्यों कंपनी किस पर्पस के लिए आ रही है, उस चीज को बोला जाता है ऑब्जेक्ट क्लॉज करके, ठीक है। तो तीसरी वाली चीज हमने देखा ऑब्जेक्ट क्लॉज। सबसे पहला नेम क्लॉज देखा, दूसरा रजिस्टर्ड ऑफिस क्लॉज देखा, तीसरा ऑब्जेक्ट क्लॉज इसके अंदर हम लोगों ने देखा। फिर तीसरी वाली चीज आती है लाइबिलिटी क्लॉज। लाइबिलिटी क्लॉज का मतलब होता है, ये क्लॉज कवर करता है कि कल चल के मेंबर्स की क्या लाइबिलिटी रहने वाली है, मतलब मेंबर्स की कौन सी कौन सी ड्यूटीज या कौन से कौन से ऑब्लिगेशंस होने वाले पैसे से रिलेटेड। सबसे पहला बोला अगर लिमिटेड बाय शेयर्स आप लोगों का दिया गया है ना, तो लिमिटेड बाय शेयर्स के अंदर बोला जा रहा है कि लाइबिलिटी आपकी limited up to the amount unpaid. 10 रुपए का शेयर है, 7 रुपए पे कर दिया, 3 रुपए अनपेड अमाउंट बोला जाता है। तो ऐसे केस के अंदर हम लोग कहते हैं यहाँ पे लिमिटेड बाय शेयर्स की लाइबिलिटी होती है अमाउंट अनपेड करके। उसके बाद लिमिटेड बाय गारंटी अगर यहाँ पे आपकी आ रही है तो लिमिटेड बाय गारंटी के केस में क्या होता है, लिमिटेड बाय गारंटी के केस में होता है कि कल चल के अगर कंपनी डूबी, मतलब कंपनी लिक्विडेट होंगी, लिक्विडेट होने के बाद आपके असेट्स बेचे जाएंगे लाइबिलिटी को फुलफिल करने के लिए। तो ऐसे केस के अंदर हम लोग तब उस समय, मतलब कंपनी का डूबना जरूरी है, तो उस समय हम लोग पैसे को कंट्रीब्यूट करेंगे और अमाउंट स्टेटेड होता है कि हम लोग इतना पैसा देंगे, 10,000 रुपए देंगे, 5,000 रुपए देंगे, ऐसा अमाउंट हम लोग आपको देने वाले हैं, तो उसे बोला जाता है कंपनी लिमिटेड बाय गारंटी। मतलब कंपनी जब लिक्विडेट होंगी तो कुछ ना कुछ लाइबिलिटी आएंगे और उस लाइबिलिटी को पूर्ण करने का वादा हम लोग करते हैं, ऐसा बोल रहे हैं कंपनी लिमिटेड बाय गारंटी के केस में, ठीक है। तो देखो यहाँ पे Each member undertakes to contribute सबसे पहला to the assets of company in the event of being wound up he is a member or within 1 year after he ceases to be the member for the payment of debts and liabilities of such debts and liabilities which may have been contracted after he ceases to be the member as the case may be। तो बहुत जोरदार चीज बोली गई है। सर क्या बोला गया? जोरदार तो आपने बोल दिया, पर क्या? देखो तो इन लोगों का कहना है यहाँ पे, एक तो सबसे पहली बात अगर आप मेंबर हो तो आपको पैसा देना है, लेकिन आप यहाँ पे सीज हो चुके हो मेंबर होने से, आप स्टॉप हो चुके हो मेंबर होने से, ठीक है। और ऐसे केस में विद इन 1 ईयर, ठीक है, और ये 1 ईयर का पैनल है, और उससे पहले अगर कंपनी लिक्विडेट हो जाती है ना बेटा, तो ऐसे केस के अंदर ये जो पुराने डेट्स एंड लाइबिलिटीज है, क्या इस डेट्स एंड लाइबिलिटीज के लिए भले आप मेंबर नहीं हो लेकिन आपसे क्या पैसा बुलाया जा सकता है क्या? बिल्कुल बिल्कुल आपसे पैसा बुलाया जा सकता है। सुनो, तो मैंने क्या कहा, तो आपके ऊपर तलवार कब तक मंडरा रही है बेटा? जिस दिन आप सीज हो चुके हो मेंबर, तो अगले एक साल तक अगर कंपनी लिक्विडेट हो गई ना वहां से, तो आपकी लाइबिलिटी आने वाली है। सर एक साल के बाद मेरी कोई लाइबिलिटी नहीं आने वाली है, इस चीज का ध्यान रखना। और एक और बात बता देता हूं, न्यू लाइबिलिटीज के लिए नहीं आएंगी, पुराने वाले लाइबिलिटीज के लिए ही यहाँ पे मेरी यहाँ पे रिस्क आती है, बाकी एज सच कोई रिस्क आने वाली है क्या? नहीं सर, नहीं आने वाली है। इसके अलावा जो कॉस्ट एंड चार्जेस होते हैं उस चीज के लिए भी पैसा बुलाया जा सकता है, और अगर कोई एडजस्टमेंट हो रहे हैं राइट्स ऑफ कॉन्ट्रीब्यूटरीज में तो अमोंग देमसेल्फ से रिलेटेड भी यहाँ पे पैसा बिल्कुल बिल्कुल बुलाया जाता है। तीसरी वाली चीज, in case of company having share capital, तो यहाँ पे हम लोग क्या कहेंगे सर, यहाँ पे आप लोगों को सबसे पहले बात तो डिवाइड करना होता है शेयर्स को into fixed amount and number of shares के अंदर हम लोगों को डिवाइड करना होता है। उसके बाद बोला जा रहा है यहाँ पे क्या कि it number of shares each subscriber intends to take करके उस चीज के अंदर हमको यहाँ पे डालना होता है शेयर कैपिटल क्लॉज के अंदर। फिर बोला जा रहा है ओपीसी के केस में हम लोग नॉमिनी का नाम भी डाल के रखते हैं क्या? बिल्कुल बिल्कुल, नॉमिनी का नाम इसी के अंदर हम लोग शेयर कैपिटल के अंदर ही यहाँ पे डाल के रखते हैं। क्या आप इस बात को समझे क्या? बोलो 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 जल्दी से। Yes sir. अब देखिए, अब मैं अगर बात करूं आपके साथ तो नेम क्लॉज से रिगार्डिंग बात की जा रही है। सर नेम क्लॉज से रिलेटेड डिटेल में थोड़ा सा और चर्चा करेंगे, ठीक है। देखो, जो नेम आप एमओए के अंदर डालने वाले हो ना, it shall not, मतलब जो आपके कंपनी का नाम है बेटा, it shall not be identical with या resemble nearly to the existing company. Existing company समझिए बात को, रजिस्टर्ड अंडर the act या प्रीवियस कंपनी लॉ करके। मतलब मैं यहाँ पे समझिए बात को, मैं यहाँ पे है ना, मैं जैसे टाटा का मैंने बाटा कर दिया बेटा, मैं बाटा लिमिटेड खोलूँ यहाँ पे, या टाटा को इसमें मैंने ऐसे कर दिया TAATA करके ऐसा कर दिया, रिलायंस में मैंने EE डाल दिया, प्यूमा का मैंने पूना कर दिया, तो मैं ऐसी चीजें नहीं कर सकता। मतलब मैं बहुत ज्यादा आइडेंटिकल कंपनी का नाम क्या रख सकता हूँ क्या? नहीं सर, मैं बहुत ज्यादा कंपनी का आइडेंटिकल नाम नहीं रख सकता, इस चीज का मुझे ध्यान देना होगा। दूसरा, by its such use by that its use by the company will constitute offence under the law for the time being in force, या दूसरा वो अनडिजायरेबल हो जाता है ओपिनियन ऑफ सेंट्रल गवर्नमेंट के केस में। मतलब क्या सेंट्रल गवर्नमेंट को लग रहा है या ये नाम तो बहुत ही खराब लग रहा है करके। जैसे अगर मैं बात करूं आप लोगों के साथ, जैसे अगर हम लोग बात करें, मान लीजिए मैं लिखता हूँ यहाँ पे मोदी चाय वाला करके, MBA चाय वाला, तो मैं कह रहा हूँ नहीं नहीं मोदी चाय वाला करके मैं कंपनी की फ्रेंचाइजी डालूंगा, तो ये अनडिजायरेबल नेम हो जाता है। सेंट्रल गवर्नमेंट का कहना है हम आपको ये नहीं करने देंगे क्योंकि लोगों को ऐसा लगेगा कि मोदी जी की कोई फ्रेंचाइजी आई है करके और सभी लोग आ जाएंगे फिर शॉप पे, तो हम ऐसा नहीं होने देंगे, हमारे केस में थोड़ा सा ऑफेंसिव लग रहा है करके। समझ रहे हैं आप बात को? मैं अनडिजायरेबल नाम भी नहीं रख सकता चोट्टा लिमिटेड करके, मैं कुछ भी डाले जा रहा हूँ, फ्रॉडुलेंट कंपनी लिमिटेड, हम आओ हम फ्रॉड करके बताए, तो ऐसी चीजें मैं नहीं कर सकता, उस चीज का ध्यान रखना। तो सेंट्रल गवर्नमेंट को अगर कुछ भी लग रहा है कि ये थोड़ा सा ओपिनियन उनके इसमें अनडिजायरेबल हो रहा है या ऑफेंस कॉन्स्टिट्यूट कर रहा है उनके केस में, तो वो लोग आपको अलाउ नहीं करने वाले, इस चीज का आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। अब मैं अगर बात करूं आपके साथ सर, ये undesirable name shall not be registered with the name जो कंटेन करते हैं ऐसे वर्ड्स जो ऐसा इंप्रेशन देंगे कि कंपनी कनेक्टेड है सेंट्रल गवर्नमेंट से रिलेटेड या स्टेट गवर्नमेंट से रिलेटेड या आप यहाँ पे लोकल गवर्नमेंट से रिलेटेड, मैं अगर किसी भी प्रकार से क्या हूँ रिलेटेड हूँ, तो ऐसा अनडिजायरेबल नेम नहीं होना चाहिए। दूसरा अगर मैं बात करूं आप लोगों के साथ तो ऐसा वर्ड या एक्सप्रेशन दे रहा हूं जिसके लिए समझना, ऐसा वर्ड या एक्सप्रेशन दे रहा हूं as may be prescribed unless previous approval of central government has been obtained for the use of such word and expression. मतलब क्या, कोई वर्ड्स एंड एक्सप्रेशन के बारे में इन्होंने ऑलरेडी लिस्ट दे के रखी है, वैसे वर्ड्स को अगर आपको यूज करना है तो आप केवल और केवल तब कर सकते हो जब आपके पास सेंट्रल गवर्नमेंट की परमिशन होनी चाहिए। अगर परमिशन है तो आप यूज कर सकते हैं, परमिशन नहीं तो आप यूज नहीं कर सकते, इस चीज का आप ध्यान रखिएगा। ऐसी वाली बात यहां पे बोली जा रही है। ठीक है सर, देखो As per Rule 8B, the following words or the combination shall not be used in the names of company in English or any language depicting the same meaning unless previous, मतलब पहले परमिशन लो। कौन से कौन से हो गए, बोर्ड हो गया, कमीशन हो गया, authority, undertaking, national, union, central, federal, republic, उसके बाद प्रेसिडेंट, राष्ट्रपति, small scale industries, khadi and village industries, financial corporation, municipal panchayat development authority, prime minister और chief minister, minister, nation, forest corporation, development scheme, statutory, statute, court, judiciary या गवर्नर। अगर मैं इनमें से कोई भी नाम का प्रयोग करना चाहता हूं तो मुझे किसका परमिशन लेना होगा, मुझे ऐसे चीजों के लिए सीजी का अप्रूवल पहले से लगेगा। प्रीवियस सीजी अप्रूवल इसके अंदर बहुत ज्यादा जरूरी है। प्रीवियस सीजी अप्रूवल यहां पे होना एकदम आवश्यक यहां पे आ जाता है। क्या आप इस बात को सभी लोग समझ रहे हैं क्या? यस सर, बताइए जल्दी से मुझे, है ना। The words, या अगर कोई स्कीम वीम लॉन्च की है जैसे राजीव गांधी रोजगार योजना करके, है ना, ऐसे अलग अलग, वो आजकल बैंक के लिए भी कोई तो भी स्कीम थी ना, तो ऐसे अलग अलग प्रकार के मैं स्कीम्स का वर्ड भी यूज नहीं कर सकता, और ब्यूरो वर्ड, ये सारे चीजों को मैं यहाँ पे यूज नहीं कर सकता, इस चीज का ध्यान रखना। अगर मेरे नाम के आगे insurance, bank, stock exchange, venture capital, asset management, Nidhi, mutual fund, ऐसे कुछ नाम यहाँ पे आ रहे हैं तो मुझे किसकी परमिशन लेनी होगी, आईआरडीए या मतलब रिस्पेक्टिव रेगुलेटर की परमिशन लेनी होगी। सिंपल सी बात ये बोली जा रही है। तो अगर आपके कंपनी में ऐसे कोई चीज है जहां पे रेगुलेटर हमने बना के रखा है तो आपको रेगुलेटर की परमिशन ले लीजिएगा, और वो रेगुलेटर की परमिशन के बाद आप बिल्कुल से वो नाम भी रख सकते हैं, हमें उसके अंदर कोई दिक्कत यहाँ पे नहीं आ रहा है। क्या आप इस बात को सभी लोग समझ रहे हैं? बोलो जल्दी से मुझे, है ना। यस सर, तो अपन ने क्या देखा बताइए मुझे। सबसे पहले देखो, सबसे पहले तो यहाँ पे क्या है, दो मास्टर कंडीशन है बेटा। सबसे पहले दो मास्टर कंडीशन कौन सी, कि वो आइडेंटिकल नहीं होगा एग्जिस्टिंग कंपनी से, और दूसरा यूज नहीं करेंगे जो ऑफेंसिव हो रहा है या सेंट्रल गवर्नमेंट के केस में अनडिजायरेबल है। अब अनडिजायरेबल को और एक्सप्लेन करते हैं। अनडिजायरेबल में इनका कहना है कि ऐसा एक्सप्रेशन जो सेंट्रल गवर्नमेंट से कनेक्शन बताए या कोई वर्ड जो हमने स्टेट करके रखा है कि हमारी परमिशन से होना चाहिए, तो वो वर्ड्स आपने परमिशन नहीं लिया तो आप यूज नहीं करने देंगे। सर वो वर्ड्स के बारे में फिर इन लोगों ने यहाँ पे डिफाइन कर दिया है कि कौन से कौन से वर्ड्स यहाँ पे होने चाहिए करके, और फिर बोला है कि अगर रेगुलेटर से रिलेटेड वर्ड है तो आपने रेगुलेटर की परमिशन लेना है, आपने हमारी परमिशन नहीं लेना है, ऐसी वाली बात है। हमने रेगुलेटर्स जब दे के रखा है तो उनसे पूछो ना हमारे पास क्यों आ रहा है, हमारे पास दूसरे काम है, ऐसा मैं नहीं, ऐसा सेंट्रल गवर्नमेंट कह रहे हैं। अब रिजर्वेशन ऑफ नेम के ऊपर आएंगे। रिजर्वेशन ऑफ नेम के अंदर क्या बोला जा रहा है, देखो यार कोई भी कंपनी बन रही है ना तो मैं नाम, ऑब्वियस सी बात है मुझे एक बार चेक करना होगा कि क्या ये नाम अवेलेबल तो नहीं, क्योंकि अब देखो मैंने कोई नाम रख दिया, आप बोले अरे बहुत ज्यादा आइडेंटिकल हो रहा है, तो मुझे पता तो होना चाहिए ना कि पहले से ये नाम है या नहीं है करके।
तो ऐसे केस के अंदर रिजर्वेशन ऑफ नेम यहाँ पे रोल कॉल में आता है। रिजर्वेशन ऑफ नेम यहाँ पे चीजों को बताता है। रिजर्वेशन ऑफ नेम का मतलब होता है आप पूछते हो आरओसी से ये नाम है क्या, रख लो क्या ये नाम को, बताना थोड़ा सा, तो आरओसी बोलती है ठीक है नाम अवेलेबल है रख लो करके। तो ऐसे केस में पहले अब आपने ऐसा होता कि आपने पूछा और आपने नाम मांगा, मतलब उसने अलॉट किया, दोनों के पहले अगर कोई तीसरे व्यक्ति आके बेटा नाम को अगर जमा के चले जाता है तो ऐसे केस के अंदर आपको लगता नहीं है जमी जमाई सेटिंग आपकी बिगड़ जाएंगी। तो सही समय है बेटा, सही समय चलते ही रिजर्व करके रख लो, पहले ही बोल के रख लो भैया हमारा ये फाइनल हो सकता है करके, पहले ही सेंट्रल गवर्नमेंट को बुला फिसला के मान लो, इस चीज का ध्यान रखना। चलिए आइए, सबसे पहला कौन सा रिजर्वेशन ऑफ नेम के बारे में, अप्लाइंग फॉर नेम। जो एक पर्सन है जो एप्लीकेशन करेगा कंपनी के बिहाफ में और फी को प्रिस्क्राइब करेगा, फी तो इनको चाहिए बेटा, कुछ भी करो आरओसी को पिस्सा तो लगने वाला है, तो आप एप्लीकेशन करो और उसके साथ साथ फीस प्रिस्क्राइब करो। आरओसी को बोलो भैया हमारे नाम को क्या करो, हमारे नाम को थोड़ा सा प्रिजर्व करके रखो। मतलब अगर मैं न्यू कंपनी काम कर रहा हूं तो प्रपोज्ड कंपनी बोलेंगे, या अगर कोई एग्जिस्टिंग कंपनी है जो अपने नाम को चेंज करना चाहती है ना, तो ऐसे केस के अंदर उसके लिए भी वो रिजर्व कर सकती है नाम को, ठीक है। तो देखो अपॉन the receipt करके, तो ये वाला व्यक्ति है ना, कितने दिन के लिए, period of 20 days from the date of such approval of name, 20 दिन के लिए। लेकिन अगर आपकी एग्जिस्टिंग कंपनी है तो हम 60 दिन के लिए रिजर्व करके रखेंगे। सर क्यों कम क्यों ज्यादा? क्योंकि सिंपल सी बात है यार, आप नई कंपनी बना रहे हो, आपका क्या भरोसा, एग्जिस्टिंग कंपनी है तो वो हो सकता है सीरियस हो, उसको रेजोल्यूशन पास करना पड़े, समय लगेगा उसे थोड़ा सा, इसलिए उसे 60 दिन दे दिया है। आप लोग तो खाली बैठे हो, आप 20 दिन, अगर आप सीरियस हो अपने कंपनी को लेके तो आप 20 दिन के लिए हमें चुपचाप अप्लाई कर देना, ठीक है, कैंसिल ही नहीं। जब बाद में एक बार हम आपने नाम को रिजर्व कर लिया और बाद में पता चला कि आपने कोई झुट्टू इंफॉर्मेशन दिया था, आपने हमको चोट्टा बनाया, तो ऐसे केस के अंदर हम लोग इनकरेक्ट या फॉल्स इंफॉर्मेशन दिए, तो हम लोग क्या करेंगे, if the company is not been incorporated reserve name shall be cancelled. OMG OMG, अगर आपकी कंपनी इंकॉर्पोरेट नहीं हुई है ना तो हम रिजर्व नेम को कैंसिल कर डालेंगे और आपको लपेट डालेंगे, कितना, 1 लाख रुपए तक आपको खींच लेंगे, इस चीज का ध्यान रखना। दूसरा, अगर कंपनी मान लो इंकॉर्पोरेट हो जाती है, मैं क्या बोल रहा हूं, कंपनी मान लो इंकॉर्पोरेट हो जाती है, तो ऐसे केस के अंदर हम आपको देंगे ROBH, मतलब रीजनेबल अपॉर्चुनिटी ऑफ हर्ट देंगे, और कंपनी को बोलेंगे एक काम कर, 3 महीने के अंदर नाम को चेंज कर ले OR को पास करके, नहीं तो हम लोग क्या करेंगे, स्ट्राइक ऑफ कर देंगे नाम को, और पिटीशन फॉर वाइंडिंग अप भी किया जा सकता है। समझ रहे हैं आप बात को, नाम चेंज कर स्ट्राइक ऑफ करेंगे, नहीं तो यहाँ पे पिटीशन आप कर सकते हो, ऐसी वाली बात यहाँ पे बोली जा रही है। क्या आप इस बात को, क्या आप इस चीज को सभी लोग समझ रहे हैं? बोलो ना, कब बोलोगे आप लोग? हाँ सर समझ रहे कर ले, है ना, है ना, सभी लोग बोलो हाँ सर समझ रहे करके, यस सर। आइए उसके बाद क्या बोला जा रहा है यहाँ पे, उसके बाद डोमिसाइल क्लॉज क्या कहता है, डोमिसाइल क्लॉज बताता है कि कौन से स्टेट के अंदर federal state mention in the registered office to be situated करके, ऐसी वाली बात है। फिर ऑब्जेक्ट क्लॉज का मतलब होता है कि कौन से प्रपोज्ड कंपनी इनकॉर्पोरेट कौन से ऑब्जेक्ट्स के लिए हो रहे, कौन से पर्पस को माइंड में रखते हुए कंपनी इनकॉर्पोरेट हो रही है, वो आपके ऑब्जेक्ट क्लॉज का पार्ट यहाँ पे बनने वाला है, वो आपके ऑब्जेक्ट क्लॉज की चीजें यहाँ पे आ रही है। क्या आप इस बात को, क्या आप इस चीज को सभी लोग समझ रहे हैं क्या?
यस सर समझ रहे हैं करके। अब हम लोग बात करेंगे डॉक्ट्रिन ऑफ अल्ट्रा वायर्स से रिलेटेड हम लोग यहाँ पे चर्चा करेंगे। सर ये डॉक्ट्रिन ऑफ अल्ट्रा वायर्स का मतलब क्या होता है? Sir doctrine of ultra vires देखो यार क्या होता है, कंपनी का जो यहाँ पे MOA है ना, कंपनी का MOA company के ऑब्जेक्ट्स के बारे में बताता है। क्या बताता है सभी लोग बोलो? कंपनी के ऑब्जेक्ट्स, कंपनी के ऑब्जेक्ट्स के बारे में यहाँ पे चीजें बताता है। अब सर ये जो कंपनी के ऑब्जेक्ट्स को डिफाइन है तो सिंपल सी बात है ना, कंपनी जो भी कामकाज कर रही है ना, कंपनी को इसी कामकाज के अंदर यहाँ पे हमको चीजों को करना होगा। कंपनी जो भी कर रही है वो इसी ऑब्जेक्ट्स के तहत में रह के उसको करना होगा। मान लीजिए कंपनी कुछ ऐसा काम करती है जो उसके ऑब्जेक्ट्स के बियॉन्ड है, जैसे कंपनी का काम था पानीपुरी बेचना, कंपनी कहती है वड़ा पाव बेचूंगी, कंपनी कहती है डोसा बेचूंगी, कंपनी का कहना है सैंडविच बेचूंगी, कंपनी का कहना है पिज्जा बेचूंगी, कंपनी का कहना है मान लीजिए कुछ और सूप बेचूंगी। तो ऐसे केस के अंदर आपने अपने ऑब्जेक्ट्स का उल्लंघन किया। क्या किया आपने? अपने ऑब्जेक्ट्स का उल्लंघन किया। तो ऐसे एक्ट्स को हम लोग क्या कहते हैं? अल्ट्रा वायर्स। सभी लोग बोलेंगे ऐसे एक्ट को क्या बोला जाता है? अल्ट्रा वायर्स एक्ट बोला जाता है। अब सर ये अल्ट्रा वायर्स का मतलब होता है बियॉन्ड पावर, आपकी ऑक्स नहीं थी, आप ऑक्स के बाहर जाके काम कर रहे, अल्ट्रा वायर्स वो चीजें हो जाती है। ऐसी वाली बात यहाँ पे बोली जा रही है। क्या आप इस बात को समझे? Yes sir. तो अल्ट्रा वायर्स का मतलब क्या होता है? देखो, in case of company wherever not stated in the memorandum as the objects या powers is prohibited by doctrine of ultra vires, मतलब क्या, जो आपके ऑब्जेक्ट में नहीं लिखा है वो कामकाज हम नहीं आपको करने देंगे, हम पहले ही बता रहे हैं। अब आपको इस चीज का ध्यान रखना, आपके अगर ऑब्जेक्ट में है तो हम काम करने देंगे, वरना भूल जाओ भूल जाओ, ठीक है। आइए, as a result an act which is ultra vires, ये क्या होता है? अपने आप में वॉइड एक्ट होता है। सभी लोग बोलते हैं क्या होता है? वॉइड एक्ट होता है, and does not bind the company करके। और फिर क्या बोला जा रहा है कि यहाँ पे बाइंड, और ये बाइंड करते हैं कि ऐसे अल्ट्रा वायर्स कंपनी को? नहीं सर, नहीं कर सकते। Neither the company nor the contracting party sue कर सकती है, ना ही कंपनी स्यू कर सकती है, ना ही कॉन्ट्रैक्टिंग पार्टी स्यू कर सकती है। The company can not make it valid even if every member assents to it. 100% members क्यों ना इसके ऊपर अप्रूवल दे दे, 100% मेंबर्स क्यों ना इसके ऊपर एसेंट दे दे, तो इसके बाद भी अगर जो चीज बुरी है वो चीज बुरी है, बस खत्म हो गई बात यहाँ पे। ऐसी वाली बात यहाँ पे बोली जा रही है। क्या आप इस बात को समझ रहे हैं क्या? बोलिए जल्दी से मुझे। हाँ सर, हम लोग बिल्कुल समझ रहे हैं। जनरल रूल क्या होता है कि अल्ट्रा वायर्स जो एक्ट होता है ना बेटा, वो रैटिफिकेशन मतलब सबसिक्वेंट अप्रूवल आप इसका नहीं कर सकते या आउटसाइड the. लेकिन एक चीज का ध्यान रखना, अगर कोई action ultra vires the director's power होता है, मतलब डायरेक्टर के पावर के बाहर होता है लेकिन कंपनी के पावर के अंतर्गत होता है, तो ऐसे केस के अंदर आप यहां पे क्या इसको रैटिफाई कर सकते हो क्या? हाँ सर, हम लोग इसको बिल्कुल बिल्कुल रैटिफाई कर सकते हैं। एक प्रॉपर वे में रेजोल्यूशन को पास करके इसको रैटिफाई किया जा सकता है, ऐसी वाली बात यहाँ पे बोली जा रही है। क्या आप इस बात को सभी लोग समझे? Yes sir. अब आपको एक केस लॉ बता देता हूँ जो आपको ध्यान रखना होगा, Ashbury railway carriage and iron versus Ritchie करके। अब मुझे यहाँ पे बताने की जरूरत नहीं है, मैं आप लोगों को फिर भी एक केस लॉ जनरल टर्म में समझा देता हूँ। देखो क्या होता है, कि Ashby railway carriage and iron company को एक कॉन्ट्रैक्ट मिलता है बेटा गवर्नमेंट की तरफ से या रेलवेज की तरफ से कि इनको रेलवे वैगन्स बनाना है। अब इनके पास बहुत सारा कामकाज होता है तो वो इस कॉन्ट्रैक्ट को रिची को दे देते हैं बनाने के लिए। अब रिची के पास इतना पैसा नहीं है कि वो पहले वैगन को बनाए, सप्लाई करो और फिर पैसा लेवे। तो ये कहता है तुम मुझे लोन दे दो करके और मैं उसके बेसिस के ऊपर सामान खरीद खरीद के वैगन को बना लूंगा, फिर मेरे रेवेन्यू में से एडजस्ट हम लोग कर लेंगे, उसमें कोई बात नहीं है, या मैं आपको लोन को रीपे करवा दूंगा। तो ऐसी वाली बात है। ओके सर, ये भी एक ठीक है, चलो। अब ऐसे केस के अंदर जो रेलवे एशबरी के carriage and iron company limited वाले लोग हैं ना, उन्होंने कहा भैया हमारे कंपनी का काम है यहाँ पे कॉन्ट्रैक्टरशिप करना, हमारे कंपनी का काम लोन बांटना नहीं है करके। और ये बात पे झगड़ा हो जाता है और ये जाते हैं कोर्ट ऑफ लॉ के अंदर। कोर्ट ऑफ लॉ का कहना है देखो यार, कंपनी के नाम के आगे भले यहाँ पे कंपनी के एमओए के अंदर जनरल कॉन्ट्रैक्टर शब्द का प्रयोग किया, इसका मतलब ये नहीं, इसका मतलब ये होता है कि कंपनी कुछ भी बिजनेस करे जनरल, ऐसी वाली बात तो नहीं होती। कंपनी वही धंधा कर सकती है जो उनके कंपैरेटिवली एग्जिस्टिंग बिजनेस से एसोसिएट है थोड़ा बहुत, है ना। तो जैसे थोड़े बहुत जो कामकाज है वो कंपनी बिल्कुल बिल्कुल कर सकती है। इसका मतलब ये थोड़ी होता है कि आप भलता ही कुछ तो भी कर रहे करके, ऐसा नहीं चलता। तो आप लोन देना ये एक भलती एक्टिविटी थी जो एक कंपनी नहीं कर सकती है, ऐसी वाली बात यहाँ पे की जा रही है। तो यहाँ पे क्या बोला गया है, सिंपल सी बात है, आपने ऑब्जेक्ट्स, आपके जो ऑब्जेक्ट्स है उसको सरपास आप लोगों ने नहीं करना चाहिए। अब सब्सक्रिप्शन क्लॉज का मतलब क्या होता है? अच्छा, ये वाली चीज वैसे पूरी सेम फाउंडेशन की है। अब ये जो एक्सप्लेन किया, अब आप बोलोगे सर मस्त छोड़ दिया आपने तो कल्टी मारे। ये बेटा ये जो मैंने आपको एशबरी रेलवे कैरेज वाला समझाया ना, ये वही वाली चीज है। आप चाहे तो इसके मजे ले सकते हो, लेकिन घर पे आपके एग्जाम में ये आपको लिखने में नहीं आने वाला है। एग्जाम में केवल ये वाला टर्म आने वाला है, आपको नाम पूछेंगे, आपको बाकी कहानी नहीं पूछेंगे। इंस्टीट्यूट को कहानी से कोई लेना देना है, आपको नाम पता है क्या ये बता दो, क्योंकि ये मास्टर केस लॉज होता है। मास्टर केस लॉ को डीम्ड मान लिया जाता है कि सामने वाले को मास्टर केस लॉज के बारे में पता होता है करके, ऐसी वाली बात यहाँ पे होती है। क्या आप इस बात को समझे? Yes sir. चलिए अब देखो, अब सब्सक्रिप्शन क्लॉज का मतलब क्या होता है? सब्सक्रिप्शन क्लॉज का मतलब होता है there according to section 7(1)(a) there shall be filed with the registrar within whose jurisdiction the registered office of company is proposed the memorandum and articles of company duly signed by the, बोलो ना, सब्सक्राइबर्स टू the memorandum. मतलब जो भी सब्सक्राइबर्स होंगे ना, जितने भी सब्सक्राइबर्स, सब्सक्राइबर्स का मतलब होता है जो कल चल के मेंबर्स बनने वाले। सिंस अभी तक कंपनी आई नहीं है एग्जिस्टेंस में, इसलिए उसका नामकरण सब्सक्राइबर्स किया जा रहा है। बाद में उसका नामकरण क्या किया जाने वाला है, मेंबर्स किया जाने वाला है करके, ऐसी वाली बात यहां पे बोली जा रही है। Forms and schedules related to memorandum. The memorandum of company shall be in respective form specified करके जो बोले जा रहे हैं टेबल A B C D E के अंदर जो शेड्यूल ए के अंदर दिए गए हैं। देखो यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, यहाँ पे टेबल ए होता है MOF company limited by shares के लिए, टेबल बी होता है MOF company limited by guarantee के लिए, ठीक है। टेबल सी होता है by guarantee having share capital के लिए, टेबल डी किसके लिए होता है, अनलिमिटेड कंपनी। तो हमने क्या बोला, ए बी सी डी करके। ए होता है limited by share, limited by guarantee, by guarantee and having share capital और अनलिमिटेड कंपनी यहाँ पे आ जाता है। डी तक अपन ने देखा। ई के अंदर क्या आता है यहाँ पे, unlimited company having share capital, पहले शेयर कैपिटल को अब लपेटा। फिर बोला यहाँ पे टेबल F आता है AOA से रिगार्डिंग। अच्छा F वाली चीजें है ना बाद में देखेंगे जब हमारा यहाँ पे AOA होता है, तो अभी आप केवल E तक यहाँ पे ध्यान रखिए, table A B C D E करके। तो A होता है कंपनी लिमिटेड बाय शेयर्स, दूसरा होता है बाय गारंटी, तीसरा by guarantee and shares, unlimited और unlimited company having share capital, ऐसी वाली बात यहाँ पे आई है। रेगुलर क्लास के अंदर एक आपको चार्ट भी बनवा के दे दिया था। अब मैं अगर बात करूं आपके साथ, उसके बाद देखो आर्टिकल्स एसोसिएशन ऑफ कंपनी से रिलेटेड हम लोग यहाँ पे बात करेंगे। सर ये articles of association of company क्या करता है? तो articles of association of company यहाँ पे आपको चीजें बताता है, कौन से चीजों से रिलेटेड सुन लो। आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन कंपनी आपको AOA बताता है, कंपनी के rules and internal rules and regulation से रिलेटेड यहाँ पे आपको चीजें बताता है कि कंपनी इंटरनली कौन से कौन से रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो करने वाली है, किसके कितने पावर है, किसके कितने पावर नहीं है, वो सारी सारी चीजें क्या होने वाली है, वो सारी सारी चीजें AOA के अंदर आती है। सर ये जो रेगुलेशंस होता है, सर कंटेन्स रेगुलेशंस का मतलब होता है कि मैनेजमेंट ऑफ the company जो होती है ना, कंपनी को मैनेज करने के लिए मैनेजमेंट होता है। तो ऐसे केस के अंदर ये जो मैनेजमेंट है ना, ये इनके आजू बाजू इर्द गिर्द किसको किनसे कितनी परमिशन लेना होगा, एक डायरेक्टर कितने एक्सटेंट तक लोन ले सकता है, क्या कर सकता है, वो सारे सारे पावर्स, वो सारी चीजें इस रेगुलेशंस के अंदर यहाँ पे दी जाती है। इसके अंदर वो सारे रूल्स या एडिशनल मैटर्स के बारे में भी दी जाती है। तीसरा होता है एंट्रेंचमेंट प्रोविजन। एंट्रेंचमेंट प्रोविजन का मतलब क्या होता है, ऐसी चीजें जो AOA है ना बेटा, देखो एक कंपनी स्पेशल रेजोल्यूशन को पास करके एंट्रेंचमेंट प्रोविजन डाल सकती है। एंट्रेंचमेंट प्रोविजन का मतलब होता है जो एग्जिस्टिंग चीज कंपनी लॉ के अंदर दी गई है ना, आप उसको ज्यादा टफ करवा सकते हो। मतलब क्या, जैसे फॉर एग्जांपल किसी चीज के लिए SR पास करना है, मतलब 75% लोगों का अप्रूवल लगता है, आप उसको बोल सकते हो कि मैं इसे 80% लोगों का अप्रूवल लेना होगा। मान लो किसी चीज के लिए OR लगता है, आप कह सकते हो नहीं नहीं हमारे कंपनी में इस चीज के लिए SR लगने वाला है, इसे एंट्रेंचमेंट प्रोविजन बोला जाता है। तो अगर आप एंट्रेंचमेंट, अगर आप किसी चीज को ज्यादा टफ करा रहे हो तो वो बिल्कुल बिल्कुल चलता है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, और उसके लिए SR पास करना होगा एंट्रेंचमेंट प्रोविजन के लिए, ऐसी वाली बात है। Sir contains provision for entrenchment, AOA के अंदर प्रोविजन फॉर एंट्रेंचमेंट से रिलेटेड चीजें होती है। आपको मैनर ऑफ इंक्लूजन क्या बोला गया है, कुछ नहीं, जब कंपनी फॉर्म हो रही है, अगर फॉर्म हो चुके हैं तो ऐसे केस के अंदर आप SR पास कर दो in case of public notice, और चेंज करवा लो बेटा उसको MOA को, और उसमें आप एंट्रेंचमेंट प्रोविजन डाल सकते हो। अब नोटिस टू रजिस्ट्रार आपको भिजवाना होगा जब आप एंट्रेंचमेंट प्रोविजंस को डाल रहे हो। टेबल F G H I J आने वाले शेड्यूल 1 के अंदर, जो यहाँ पे बात करता है फॉर्म्स ऑफ आर्टिकल से रिलेटेड, ऐसी वाली बात बोली जा रही है। Company registered after the commencement of act, इसको कैंसिल कर दीजिएगा क्योंकि ऑब्वियस सी बात है। <clears throat> देखो ये क्या बोला जा रहा है, जो भी कंपनी यहाँ पे आफ्टर the इसके एक्ट के इसमें आई है, मतलब after the commencement of this act आई है, तो ऐसे केस के अंदर वो जो पुराने वाले यार जो प्रोविजंस होते हैं इधर से पहले एक्ट से दूसरे एक्ट में जाने के, वो हमको पता है कि एप्लीकेबल नहीं होने वाले करके, इतनी चीजें अपने को पता है अच्छे तरीके से, ठीक है। अब टेबल F G H को मैं आपको बतवा देता हूँ। टेबल F बात करता है AOA limited by share से रिलेटेड, फिर बात करता है limited by guarantee and having share capital. F G और H बात करता है यहाँ पे by guarantee and not having share capital.
आई बात करता है यहाँ पे unlimited company having share capital, और जे बात करता है unlimited company not having share capital करके। ये एक एक्स्ट्रा थोड़ा सा ज्यादा यहाँ पे आ जाता है, ऐसी वाली चीज यहाँ पे आती है, ठीक है। क्या आप इस बात को समझ रहे हैं? Yes sir. अब इसके आगे की चीजें मैं आपको कल कंटिन्यू कराऊंगा। आज के लिए आज के सेशन को हम लोग करने वाले केवल और केवल इतना ही आज हम लोग यहाँ पे करने वाले हैं। क्या आप इस बात को सभी लोग समझ लिए? हाँ सर, हमको सारी सारी चीजें एकदम बढ़िया तरीके से समझ चुकी है। अब मैं अगर बात करूँ तो आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, आप यहाँ पे अगर आपको हमसे स्ट्रक्चर्ड तरीके से पढ़ना है तो आप Unacademy के ऊपर मुझसे पढ़ सकते हो। CA इंटरमीडिएट का लॉ मैं आप लोगों को यहाँ पे पढ़ाता हूँ। एक बात बता दूं, Unacademy के ऊपर आप दोनों तरीके से पढ़ सकते हैं। जैसे कि अगर आपको केवल और केवल मुझसे लॉ पढ़ना है तो ऐसे केस के अंदर आप यहाँ पे आ सकते हो स्टोर SKU के अंदर, और स्टोर SKU के अंदर अगर आप आते हो तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरा CA पूरा कंप्लीट CA इंटरमीडिएट का पूरा लॉ आपको सिर्फ लॉ देखने को मिल जाता है। इसके अलावा लेकिन अगर आप हमसे पढ़ना चाहते हो बढ़िया तरीके से पूरे पूरे आठों सब्जेक्ट को आप Unacademy से कवर करना चाहते हो तो अगेन आप यहाँ पे Unacademy का Subscription ले सकते हो। Subscription दो प्रकार के होते हैं, प्लस आइकॉनिक प्लस के अंदर आपको test series, daily practice question, यहाँ पे मतलब interactive live classes, structured course and PDF, live test and quizzes आपको प्लस के अंदर मिलते हैं। सेम चीजें आपको मिलती है आइकॉनिक में। उसके अलावा mentorship, study material, doubt solving और पूरे प्लस के बेनिफिट्स आपको किसके अंदर मिल जाते हैं बेटा, दूसरी चीज के अंदर मिल जाते हैं आइकॉनिक में। प्लस वो आइकॉनिक आप जब भी Unacademy का Subscription ले, आप ठंडा मतलब कोका कोला, कोड मतलब IG sir, आप इस कोड का प्रयोग कर सकते हैं for maximum possible discount on Unacademy. और अभी Unacademy के ऊपर चल रहा है 20% ऑफ, इसलिए आप यहाँ पे IG sir इस कोड का प्रयोग डेफिनेटली करके मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट आपको मिल जाता है। इसी के अलावा ये स्टोर SKU इसमें भी आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, IG sir इस कोड का प्रयोग कर सकते हो again for maximum possible discount. अगर मैं बात करूँ जैसे 5000 का यहाँ पे अभी चीजें चल रही है और आप यहाँ पे अगर IG sir इस कोड का प्रयोग करते हैं तो ऐसे केस के अंदर ये चीज आपको कितने में 3999 के अंदर यहाँ पे आपको मिल जाता है मेरा CA intermediate नवंबर 23 का रेगुलर कोर्स, या उसके आगे आने वाले कोर्सेज भी आपको यहीं पे अवेलेबल हो जाएंगे स्टोर SKU के अंदर। मतलब यहाँ पे आप इंडिविजुअली सिर्फ मेरे सब्जेक्ट को कवर कर सकते हो, स्टोर लाइव कवर कर सकते हो, इस चीज का ध्यान रखना। और रिकॉर्डेड सर व्यूज कितने होते हैं, अनलिमिटेड व्यूज होते हैं यहाँ पे, एज सच कोई बात नहीं होती है। तो जब तक आपका Subscription वैलिड रहने वाला है तब तक अनलिमिटेड व्यूज यहाँ पे रहने वाले हैं, राइट हो। Thank you so much once again everyone, bye bye, take care. मुलाकात होंगी कल हमारी शाम में कितने बजे, 6:30 बजे कल हमारी मुलाकात होंगी। Till then bye bye, take care, see you all. और बढ़िया तरीके से मिलेंगे, आप रिवाइज करते रहिएगा। जाने से पहले आपको एक चीज बता दूं, लेकिन क्या आपको ये चीज बता दूं कि आप लोगों को जो मैंने अभी कुछ दिन पहले यहाँ पे रिवीजन लिया था इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के यूनिट नंबर 1 का, तो आप उसे अगर आपने अभी तक उसे नहीं देखा है तो आप उसे कवर कर लीजिएगा, क्योंकि बहुत जल्द मैं यूनिट 2 और यूनिट 3 के रिविजन्स भी लेने वाला हूँ, तो इस बात का आप सभी लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो आपको वो कवर करना है, अगर आपने नहीं किया, अगर आपने कवर कर लिया तो बहुत अच्छी बात है, फिर आपको कवर करने की कोई आवश्यकता नहीं है। Till then bye bye, take care everyone, thank you so much.